नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Pathshala Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। जैसा कि आज की पारी का जो पहला पेपर हुआ है आज के दिन का, सेम उसी पैटर्न पे पेपर है जो कल के दो पारी में दोनों पेपर हुए मैथ्स के, वही 18 से 20, 18 19 क्वेश्चन। आज के पेपर में भी अच्छे क्वेश्चन, 20 क्वेश्चन। एक बार अधीनस्थ बोर्ड का बहुत बड़ा धन्यवाद दिल की गहराइयों से। मैथ्स में जो सिलेबस था हर टॉपिक से एक सवाल मैथ्स का आया है यहाँ पर। देखिएगा सबसे पहला क्वेश्चन आज के पेपर का जो मैथ्स में है, 3 नंबर क्वेश्चन देखोगे आप लोग। 3 नंबर क्वेश्चन बेसिक क्वेश्चन लिखा है, परसेंटेज से जोड़ा गया। यदि ऊंचाई को दुगना कर दिया जाए, आधार को 20% कम कर दिया जाए, तो नए त्रिभुज, त्रिभुज के पुराने क्षेत्रफल और त्रिभुज के नए क्षेत्रफल के बीच क्या अनुपात बनेगा, ये अनुपात पूछा गया था। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल आधार और ऊंचाई दोनों की बातें अगर कर रहा हो तो क्षेत्रफल होता है 1/2 गुणा आधार गुणा ऊंचाई, 1/2 गुणा आधार गुणा ऊंचाई। अब पहले वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल 100 मान लेते हैं यहाँ पर, तो नए का कितना होगा? देखिए नए त्रिभुज का क्षेत्रफल 100 तो पहले ही था, ऊंचाई को दुगना करना है, दुगने का मतलब 100% बढ़ गई है वो, तो 200/100, और इसको कम करना है आधार को, यानी 80 रह जाएगा, 80/100। तो देखो ये कट गया आपका, ये जीरो भी कट जाएगा, 20 गुणा 8 160। तो 100 और 160 के बीच क्या अनुपात है, बस यही पूछा था। तो आपका आंसर होगा 5:8, ऑप्शन बी आपका सही जवाब इस क्वेश्चन के लिए, 5:8। बहुत आसान क्वेश्चन मैथ से आए हैं, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन पूछे गए हैं। हाँ, हर टॉपिक से क्वेश्चन जरूर आया है, ऐसा कोई टॉपिक नहीं है जहां से क्वेश्चन आपको देखने को ना मिला हो। इसके बाद अगला क्वेश्चन आता है नंबर 9, लॉगरिथम लघु गुणक का एक बेसिक क्वेश्चन आपकी हर मैराथन क्लास में एक क्वेश्चन लिया गया था, बिल्कुल बेसिक प्रॉपर्टी से, और यहाँ भी पेपर में ऐसे ही देखने को मिला, लघु गुणक का हर पेपर में एक क्वेश्चन आ रहा है। देखिए लॉग की पहली property log m upon n, भाग वाली संख्याओं का लघु गुणक लॉग एम अपॉन एन बराबर होता है log m minus log n, log m minus log n. एक तो ये प्रॉपर्टी यूज हो रही है, दूसरा यहाँ यूज हो रहा है लॉग एम इंटू एन, गुणा वाली संख्याओं का लघु गुणक उनके अलग अलग लघु गुणक के योग के बराबर होता है, ये होता है log m plus log n. तो इन दो बेसिक प्रॉपर्टियों पे लॉग का क्वेश्चन लिखा था, जो आपकी हर दिन मैराथन की जो क्लास हुई हर दिन आपको कराया गया बेसिक सा सवाल लघु गुणक का। देखो इसका जवाब आ जाएगा 2 log 2 plus log L plus log M minus log K, option A इसका बिल्कुल सही जवाब, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर।
चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन, हाँ अगला क्वेश्चन आपके सामने है मैथ से, क्वेश्चन नंबर 16 नंबर सवाल देखोगे आप लोग। एक और क्वेश्चन मेंसुरेशन का जो परसेंटेज से जोड़ा गया, एक घन के किनारे में यानी भुजा में 20% की वृद्धि कर दी जाए तब इसके क्षेत्रफल में, इस आयतन में कितना वृद्धि होगी। घन का आयतन होता है भुजा का क्यूब, घन का आयतन होता है भुजा का क्यूब। तो आयतन में पूछा है, बताओ आप लोग जल्दी से क्या जवाब दे करके आए आप लोग, इसके आयतन में कितना परसेंट वृद्धि होगी। देखो मान लेते हैं कि पहले आयतन 100 था, 20% बढ़ रहा है, 120/100 गुणा 120/100 और गुणा 120/100, तीन बार क्यों लिखोगे आप बताओगे एक बार? क्योंकि आयतन होता है भुजा का क्यूब, आयतन होता है भुजा का क्यूब, तीन बार लिखा है, इसको कैंसिल कर दो, जीरो काट दिए सारे के सारे, ये जीरो भी कट गया, ये भी कट गया। 12 का क्यूब होता है 1728 और 10 से भाग भी देना है यानी 172.8। पहले था 100 और अब हो गया 172.8, कितना वृद्धि हो गई? 72.8% की वृद्धि होगी। बिल्कुल बेसिक सवाल था। इसके बाद अगला सवाल आपके सामने है, अगला क्वेश्चन बताएंगे आप लोग, मैथ से क्वेश्चन है, 23 नंबर सवाल आपके सामने है, 23वां क्वेश्चन सर। देखिए ज्यादातर क्वेश्चन परसेंटेज से आए हैं, परसेंटेज से ही किसी दूसरे टॉपिक को जोड़ा गया है, बेसिक सवाल आया, ऐसा एक सिंगल सवाल नहीं है जो आप लोग ना कर पाए। देखिए ये क्वेश्चन आपके सामने है, आर का वेतन एस के वेतन से 30% ज्यादा है, तो पूछा गया है बताओ आर के वेतन के साथ संदर्भ में एस का वेतन कितना प्रतिशत कम है, प्रतिशत कमी पूछा है। आर और एस दो है यहाँ पे, देखिए आर और ये एस। आर का वेतन एस के वेतन से 30% ज्यादा है, 30% क्या है, ज्यादा है। अगर इसका वेतन 100 रुपए है तो इसका वेतन कितना है, 130 रुपए है, 30% ज्यादा है। आपसे पूछा गया इसके संदर्भ में कितना कम है, प्रतिशत कम बताना है, 30 रुपए कम है, 130 से कम है, और परसेंटेज बनाने के लिए 100 का गुणा कर दो। बस ये इतना सा क्वेश्चन था। 30 बटे एक सौ तीस गुणा सौ यानी जीरो काट दो, तीन सौ बटा तीन, तेरह परसेंट, तो आपका आंसर आ जाएगा 300 में 13 से भाग देना है, तेरह दो छब्बीस बचा चार चालीस, तेरह तीन उनतालीस, तेईस सही एक बटा तेरह परसेंट आपका सही जवाब ऑप्शन ए, तेईस सही एक बटा तेरह परसेंट। मेहर कह रहे हैं सर मेरा 11 को है। मेहर आप अच्छे से मेहनत करते रहिए, 11 को भी पेपर ऐसा ही आने वाला है, इसी पैटर्न पे के पेपर आए हैं, अब तक 3 पेपर हो चुके हैं CET 10+2 के। हाँ बढ़िया है आपके लिए, आपको पहले ही पता चल रहा है कि किस नहीं, आप इससे पहले मैराथन की कोई भी क्लास देख लो मैथ्स की, हर टॉपिक से मैंने एक क्वेश्चन कराया है, उसी पेपर उसी पैटर्न पे आपका मैथ्स का पेपर है। बिल्कुल जिस तरह से पेपर बनना चाहिए था, वाकई में दिनेश बोर्ड का पहला पेपर देखा है कि सिलेबस देने के बाद इसी तरह से पेपर आना चाहिए था। चलिए इसके बाद रीजनिंग का है जो सर कराएंगे आपको संदीप सर। देखिए देखिए सर,
आप थोड़े से गर्म हो जाओ, चाय पी के इतनी देर मौसम बना देता हूं मैं इनका। देखो कल सुबह वाले में कैलेंडर का क्वेश्चन पूछा था, कल कमेंट आ रहे थे घड़ी का क्वेश्चन नहीं पूछा है, भगवान ने आपकी सुनी है और ये लो आपका घड़ी का क्वेश्चन, छोटा सा क्वेश्चन पूछा है। देखो यहाँ पर क्या पूछा है, छत्तीस घंटों में एक घड़ी की सुइयां कितनी बार मिलती है। यानी यहाँ पर आपके सामने क्या पूछा गया है, अतिव्यापन वाली जो कंडीशन है वो आपके सामने पूछी गई है, जो आच्छादन है, संपाती है और लैपिंग है, वो वाली कंडीशन पूछी गई है। वो कंडीशन आपके सामने क्या थी भाई, आपके सामने ये थी कि आपके सामने बारह घंटे के अंदर आपके सामने कितनी बार मौसम बनाती है, ग्यारह बार। ये तो था आपके सामने, क्यों एक बार कम होता है, फिक्स बारह बजे अतिव्यापन नहीं होता है। तो आपके सामने चौबीस आवर के अंदर आपके सामने कितनी बार बनाएगी, बाईस बार बनाती है। तो ये तो चौबीस आवर की था, लेकिन वैल्यू कितनी पूछ ली, छत्तीस, तो बारह तीन छत्तीस, तो बारह आवर की और वैल्यू इसमें कर दो, कितना आ चुका है, ग्यारह बार। तो टोटल इनको कर लेते, टोटल आपके सामने कितनी बार आ चुका है, तैंतीस बार आ चुका है। तो आपका जो करेक्ट आंसर था वो आपके सामने क्या था, तैंतीस बार। राइट आंसर तैंतीस था। अब आप फिर से मैथ्स का क्वेश्चन आने वाला है।
छब्बीसवां क्वेश्चन देखेंगे आप लोग, मैथ्स का है और एक ब्याज का आसान सा सवाल 26 नंबर लिखा है। साधारण ब्याज से क्वेश्चन लिखा है 26 नंबर। एक राशि जो है साधारण ब्याज पर 25% वार्षिक दर से, ब्याज की दर दे रखी है कितना, 25% वार्षिक दर से चार वर्षों में अट्ठासी सौ रुपए हो जाती है। ब्याज की दर दे रखा है 25%, समय दे रखा है चार साल, और राशि हो कितना गई, अट्ठासी सौ रुपए हो जाती है। ये आपका मिश्रधन है अट्ठासी सौ रुपए। देखो साधारण ब्याज बहुत ही आसान होता है, केवल दो बातों पे डिपेंड होता है साधारण ब्याज, दर और समय। दर कितना है 25% और समय कितना है चार साल। आप हर साल 25% ब्याज अगर कमाते हैं तो चार सालों में आप 100% ब्याज कमा लेंगे। मूलधन हमेशा 100% होता है और सौ ही परसेंट आप ब्याज कमा लोगे, इसका मतलब मिश्रधन बनेगा 200%। तो आपका अट्ठासी सौ जो रुपए दे रखा है, एक लाइन का सवाल है मात्र, अट्ठासी सौ रुपए दो सौ परसेंट के बराबर है और आपसे पूछा गया राशि कितना थी, प्रिंसिपल यानी वो हमेशा हंड्रेड परसेंट होता है, सौ का गुणा कर दो आप लोग, यानी आपने चौवालीस सौ रुपए पर चौवालीस सौ का ही ब्याज प्राप्त किया था, तो आपका बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन सी बनता है यहाँ पर चौवालीस सौ रुपए। बहुत ही आसान सवाल था ये साधारण ब्याज से। साधारण ब्याज जो है वो केवल दो बातों पर डिपेंड होता है, दर और समय पर। ब्याज की दर है आपका 25% और समय दे रखा है चार साल। आप हर साल 25% ब्याज कमाते हैं, चार सालों में 100% ब्याज कमाएंगे, यानी मूलधन के बराबर ब्याज कमाओगे। तो चौवालीस सौ मूलधन होगा तो चौवालीस सौ का ब्याज। इसके बाद अगला सवाल है तीस नंबर, थर्टी नंबर सवाल फिर मैथ से है आपके सामने, तीसवां नंबर क्वेश्चन। हाँ सर, तीस नंबर क्वेश्चन ये रहा सर, ये रहा, बिल्कुल। तीस नंबर क्वेश्चन देखो आप लोग, मैथ्स में ट्रिग्नोमेट्री का हाइट एंड डिस्टेंस, मैंने कहा एकदम दिल खुश कर देने वाली बात है कि मैथ्स के जितना सिलेबस के अंदर जो टॉपिक लिखा था, जो टॉपिक लिखा था हर टॉपिक से केवल बेसिक क्वेश्चन सीधा पूछना जरूरी सर, इसलिए जरूरी है कि राजस्थान POLICE वाला बच्चा भी पेपर दे रहा है ये, इसलिए उसके लिए जरूरी था कि इस तरह का पेपर बनाया जाए। लेकिन दिल खुश करने की बात ये नहीं है कि सीधा सवाल आया है टेढ़ा सवाल आया, हमने हर सवाल पे मेहनत करी है। सीधे का मतलब हर टॉपिक से सवाल आया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। चलिए देखें, एक ऊर्ध्वाधर छड़ की लंबाई क्या है, जो लंबाई है उसकी छाया की लंबाई और दोनों का अनुपात दे रखा है एक अनुपात तीन। तो सूर्य का उन्नयन कोण पूछा है। देखो आप लोग, एक ऊर्ध्वाधर छड़ है ये रही, इसकी जो लंबाई परछाई जो होगी वो यहाँ जाएगी या इधर जाएगी, किधर भी एक डायरेक्शन में परछाई जाएगी इसकी। ऊर्ध्वाधर छड़ की लंबाई जो है और उसकी छाया की लंबाई, इन दोनों का रेशियो दे रखा है। अगर ये एक है तो ये आपका रूट तीन है, एक अनुपात रूट तीन। यहां बना हुआ कोण आपसे पूछा गया है, थीटा का मान क्या होगा। बहुत ही बेसिक सा सवाल। तीस डिग्री के पास की भुजा ही हमेशा बड़ी होती है, रूट तीन बड़ा होता है, तो ये कोण कितने डिग्री का है, तीस डिग्री। डी ऑप्शन आपका सही जवाब। अगर आपने इस लाइन से करा तो ठीक, अगर आप बेसिक से करते हैं, थीटा के सामने की भुजा लंब होती है, लंब है ये आपका आधार है, तो ये रिलेशन किसका होता है, टेन थीटा का। टेन थीटा बराबर होता है लंब बटा आधार एक बटा रूट तीन। तो एक बटा रूट तीन आपको अगर टेबल याद है तो कब होता है एक बटा रूट तीन मान, टेन तीस का मान होता है वन बाई रूट थ्री, एक बटा रूट तीन। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही जवाब। चलिए इसके बाद अगला सवाल मैथ से है, तैतीस नंबर सवाल। ये वैदिक मैथ्स का आसान सा सवाल, वर्गमूल का, स्क्वायर रूट का तैतीस नंबर सवाल। जरूर पॉइंट इसने लगाए हैं, लेकिन बहुत आसान छोटे छोटे से नंबर रखे हैं। जैसे देखो, सबसे पहले तो आप पॉइंट को खत्म कर दो, अगर पॉइंट आपको परेशान करे तो पॉइंट को हटा दो, सारे के सारे पॉइंट हटा दिए, पॉइंट का खेल खत्म। चौसठ का वर्गमूल होता है आठ, ये तो यहां तक सबको याद ही रहता है, निकालने की जरूरत ही क्या है सर। छह सौ पच्चीस का वर्गमूल हुआ पच्चीस, नीचे आते हैं आप, इक्यासी का वर्गमूल हुआ नौ और चार सौ चौरासी का वर्गमूल होगा बाईस। तो ये तो बहुत ही छोटे छोटे से नंबर आपके सामने लिखे हुए थे, इनका वर्गमूल आपने करा। देखो अब कुछ कट रहा है तो काट दो, नहीं तो कोई जबरदस्ती है नहीं। देखो दो से काट दिया मैंने इसको ग्यारह बार और दो से मैंने इसको काट दिया चार बार, पच्चीस गुणा चार सौ बटे निन्यानवे, ऑप्शन सी आपका सही जवाब, सौ बटे निन्यानवे। चलिए इसके बाद अगला सवाल है आपके सामने, मैथ से आता है। एक मिनट सर, मैथ्स का क्वेश्चन आगे है, ग्राफ पे लिखा हुआ सवाल है फोर्टी नाइन, उससे पहले रीजनिंग का होगा कुछ है, 49 नंबर क्वेश्चन देखो आप लोग, उनचास नंबर सवाल देखिए सर। हाँ थोड़ा सा नीचे लो सर एक बार, पहले ऊपर पढ़ना पड़ेगा ग्राफ। हाँ नहीं ऊपर कोई जरूरी नहीं है। अब यहाँ देखिए आप लोग, ये ग्राफ आपको दे रखा है, तीन कॉलेज के बारे में डाटा दे रखा है, तीन कॉलेज के बारे में डाटा दे रखा है, लड़के और लड़कियों की संख्या को दर्शाया गया है। ये लड़कों की संख्या है, लड़के और लड़कियों दोनों की संख्या का ग्राफ आपके सामने है। तीन कॉलेज के ऊपर डाटा लिखा है, ए बी और सी। एक आसान सा क्वेश्चन आपसे जानना चाहता है कि कॉलेज ए तथा सी में, कॉलेज ए तथा सी में कुल विद्यार्थियों की संख्या का अनुपात क्या है? कॉलेज ए तथा सी में कुल विद्यार्थियों की संख्या का अनुपात क्या है? दो कॉलेजों के बारे में डाटा हो रहा है, ए और दूसरा कॉलेज कौन सा, सी। इन दोनों कॉलेज में, कॉलेज ए तथा सी में कुल विद्यार्थियों की संख्या के बीच अनुपात, दोनों का टोटल करना है, यानी ये कितना है पचपन, पांच हजार और छह हजार के बीच में, यानी पचपन सौ। यहां पर देखो आप लोग, ये संख्या है लड़कियों की, दो हजार और तीन हजार के बीच, यानी पच्चीस सौ। पच्चीस सौ पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, रेशियो बताना है मुझे। पचपन और पच्चीस का योग हो गया कितना, अस्सी। कॉलेज ए के अंदर टोटल आता है आठ हजार। अब इसी तरह के देखेंगे आप सी का, सी कहां पर है, ये रहा, इसके अंदर आता है पैंतालीस सौ और यहां पर लड़कियों की संख्या कितनी है सर, पैंतीस सौ। यहां भी आपका योग कितना हो रहा है, अस्सी ही हो रहा है, तो दोनों का रेशियो बनेगा एक अनुपात एक। बहुत आसान बेसिक सवाल मैथ से है, एक अनुपात एक। इसके बाद देखें सर अगला क्वेश्चन मैथ्स का पचास नहीं है सर, हाँ इक्यावन नंबर क्वेश्चन रीजनिंग का है सर, कराएंगे आपको बताएंगे, बताएं सर। हाँ बिल्कुल,
रीजनिंग और मैथ्स।
कौन कह रहे हैं मैथ्स शानदार रही है, रीजनिंग भी शानदार रही, बहुत बढ़िया, मेहनत करते रहे सब साथ में।
देखिएगा आपके सामने जो इक्यावन नंबर का क्वेश्चन है, आपके सामने किसका पूछा है, दर्पण का पूछा है। तो दर्पण का देखिएगा आपके सामने क्या क्वेश्चन पूछा गया है, छोटा सा क्वेश्चन पूछा हुआ है। आपको खुद को पता है कि ये त्रिभुज है, तो आपके सामने त्रिभुज तो ऐसा का ऐसा ही रहेगा, इसमें तो कोई चेंजमेंट नहीं होएगा, बस इसमें लेफ्ट का राइट होता है और राइट का आपके सामने क्या होगा, लेफ्ट होगा, यही कंडीशन होगी। अब देखो ये जो तीर का निशान है, इसका जब इसके जस्ट नजदीक जाएगा तो ये कंडीशन ही तो आपके सामने चेंज करेगा, तो ये वाली कंडीशन आपके सामने बनेगी। तो ये वाली कितने ऑप्शनों में बन रही है भाई, सी ऑप्शन काट दो और कौन सा ऑप्शन काट दो, डी। सिर्फ बच्चे कितने ऑप्शन आपके सामने, दो ऑप्शन। अब ये बिंदु है तो ये बिंदु नजदीक है, तो ये बिंदु आपके सामने कहाँ रहेगी, नजदीक रहेगी। ये भी है और इसमें भी है। अब देखो ये जो बाहर ये आधा बंद कर रखा है, ये जरूर ध्यान रखो, ये अंदर मौसम मत बना देना, इसने अंदर बना दिया, बचा कौन सा है, ए ऑप्शन। तो आपके सामने देखो ये वाली कंडीशन है, तो ये बाहर है, तो ये बाहर का बाहर ही आपके सामने बंद कर देना है, तो ऑप्शन किसमें आ जाएगा, ए ऑप्शन में आ जाएगा। तो करेक्ट आंसर कौन आ गया, ए ऑप्शन। ठीक है, सीधा सीधा क्वेश्चन था। आगे अपना मैथ्स का क्वेश्चन है। लो सर कितने नंबर का आपका, या पहले रीजनिंग का, ये पचपन नंबर का। देखो फिर एक रीजनिंग का आपके सामने क्वेश्चन है।
हाँ ये रहा पचपन नंबर का, ठीक है, सीधा सीधा ही देखो क्या दे रखा है, कप्तान एवं सैनिकों के बारह सौ व्यक्तियों का एक समूह है, ट्रेन से यात्रा कर रहा था। सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है। अब यहां देखो प्रत्येक पंद्रह सैनिकों पर कितना कप्तान है भैया, एक कप्तान है। क्या पूछा है, इस समूह में कप्तानों की संख्या आपके सामने क्या है, कप्तानों की संख्या पूछी है, तो पंद्रह सैनिकों पर एक कप्तान है, तो बारह सौ में आप लोग भाग किसका दे दो भैया, पंद्रह का भाग दे दो, तो आपके सामने पंद्रह अंटे एक सौ बीस और अस्सी, तो राइट आंसर आपके सामने कितना आ चुका है यहाँ पर, अस्सी आ चुका है, ठीक है। सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा गया था पजल से। लो सर अगला आपका मैथ्स का ही होगा शायद, इससे पहले कोई रीजनिंग का है क्या, देख लो, नहीं है, लो।
देखिएगा उनहत्तर नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, सिक्सटी नाइन नंबर का सवाल, उनहत्तर नंबर सवाल लाभ हानि का आसान और अच्छा सवाल, बढ़िया सवाल है आपके सामने है। देखिए एक आदमी ने दो मेजों में से प्रत्येक को सात सौ बीस रुपए में बेचा है। दो मेज है एक आदमी के पास, मेरे सामने भी मेज रखी है, दो मेजों में से प्रत्येक को सात सौ बीस रुपए में बेचा गया है। एक पर उसे बीस परसेंट का लाभ हुआ है, दूसरे पर उसे बीस परसेंट की हानि हुई है। तो ज्ञात करो कि इस पूरे सौदे में कुल कितना लाभ या हानि हुआ है। आपको हर क्लास में लाभ हानि में कराया जाता है। सबसे पहला टाइप यही है कि जब दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य बराबर हो, एक को लाभ में बेचा गया हो, दूसरी को हानि में बेचा गया हो, इस प्रकार के व्यापार में हमेशा हानि होती है। और अगर हानि का परसेंट देखना हो तो आप सबको आता है, लेकिन इसने थोड़ा सा दिमाग लगाया, यहाँ परसेंटेज नहीं पूछा, रुपयों में पूछा है कितने रुपए की हानि होगी, तो कितने परसेंट की होगी। पहले तो आप ये बताइए, चार परसेंट की हानि होगी, या प्रतिशत हानि निकालना हो तो बीस गुणा बीस बटा सौ, एक्स स्क्वायर बटा सौ करते हैं आप। तो अगर परसेंटेज पूछता आपसे तो सबका सही जवाब आता चार परसेंट की हानि होगी, लेकिन यहां आपसे परसेंटेज नहीं पूछा है। अब देखिए आपसे क्या पूछा, कितने रुपए का लाभ या कितने रुपए की हानि। लाभ तो हो ही नहीं सकता, देखो ये पहला ऑप्शन तो वैसे ही कट गया, चालीस रुपए का लाभ, बिल्कुल लाभ नहीं होगा, हमेशा हानि होती है, हमेशा हानि। देखो ना लाभ ना हानि कब होता, हो सकता है एक पेपर बच रहा है अभी, अगले पेपर में यही क्वेश्चन आपको देखने को मिले कि यहाँ क्रय मूल्य बराबर हो। अभी कौन सा मूल्य बराबर है, बेचा गया मूल्य, विक्रय मूल्य बराबर है। अगर यहाँ क्रय मूल्य बराबर होता तो आंसर बनता ना लाभ ना हानि, लेकिन यहाँ आंसर नहीं आएगा ये। अब बचे दो ऑप्शन आपके पास, चालीस और साठ। अब कई लोगों ने चालीस टिकाया होगा, कईयों ने साठ टिकाया होगा, यहाँ सही जवाब होगा साठ। अब देखोगे कैसे, देखो दो मेज हैं, प्रत्येक को सात सौ बीस में बेचा तो दोनों का टोटल विक्रय मूल्य कितना होगा, चौदह सौ चालीस रुपए। सात सौ बीस प्लस सात सौ बीस, कुल विक्रय मूल्य चौदह सौ चालीस रुपए। पूरे व्यापार में हानि कितना है, चार परसेंट, तो यानी ये बराबर होगा किसके, छियानवे के, छियानवे के बराबर होगा। ये कहां से आया छियानवे, क्योंकि पूरे व्यापार में टोटल चार परसेंट हानि हो रही है, तो ये किसके बराबर है, छियानवे के। अगर लाभ होता तो एक सौ चार के बराबर होता। हमसे पूछा गया है कुल कितना हानि हुई, यानी चार से गुणा कर दो। चार से गुणा क्यों करेंगे, डायरेक्ट हानि देख रहे हैं कितने की होगी। चार से काट दो इसको, चौबीस बार कट गया, चौबीस से कटेगा पूरा ये साठ बार, चौबीस से एक सौ चौवालीस होता है, साठ रुपए की इस व्यापार में हानि होगी। बहुत ही अच्छा सवाल था लाभ हानि का, कईयों ने गलती करी है यहाँ पर, तुक्का भी लगाया है किसी ने चालीस, किसी ने साठ। परसेंटेज अगर पूछता तो सही जवाब आता, लेकिन यहाँ पूछा है कितने रुपए की हानि होगी, साठ रुपए की। चलिए इसके बाद, हाँ सर इकहत्तर नंबर क्वेश्चन मैथ्स का है, इकहत्तर नंबर क्वेश्चन आपके सामने मैथ्स से है। समबाहु त्रिभुज की भुजा और डायरेक्ट इसका बेसिक फॉर्मूला पूछा। यहां आपसे केवल डायरेक्ट बेसिक फॉर्मूला पूछा है। समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई क्या होती है, रूट तीन बटा दो गुणा भुजा। समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई होती है रूट तीन बटा दो गुणा भुजा। केवल आपसे बेसिक फॉर्मूला पूछा है, समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई क्या होती है, रूट तीन बटा दो गुणा भुजा। और आपसे पूछा गया है त्रिभुज की भुजा और ऊंचाई का अनुपात क्या होगा। देखो आसान जरूर है, लेकिन फिर भी आधे लोग गलत देंगे, क्योंकि ऑप्शन रूट तीन अनुपात दो भी दे रहा है और दो अनुपात रूट तीन भी दे रहा है। अब किसी को अगर ट्रांसफर ही करना नहीं आता तो गलती मैथ्स की तो नहीं है ना, कोई गलती नहीं है। अगर आपको ये बेसिक फॉर्म याद है, आपसे पूछा गया भुजा और ऊंचाई के बीच अनुपात, तो ये कहाँ जाएगा, देखो भुजा यहीं रहेगी, ऊंचाई नीचे आ जाएगा, तो ये ऊपर जाएंगे, चेंज होंगे, दो बटे रूट तीन आएगा, आपका आंसर बनेगा टू बाई रूट थ्री, दो अनुपात रूट तीन, दो अनुपात रूट तीन। भुजा और ऊंचाई के बीच जो अनुपात बनेगा वो दो अनुपात रूट तीन होगा। एक बार वापस देखिए ध्यान से, आसान सा सवाल है, आसान सा सवाल आपके पास में है। ऊंचाई बराबर होता है रूट तीन बटा दो गुणा भुजा, तो यहां से अगर भुजा नीचे जाती है तो अनुपात देखो ऊंचाई आएगी रूट तीन और भुजा आएगी दो, तो इसने पहले भुजा को लिखा है तो भुजा दो और ऊंचाई रूट तीन, तो बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन सी डी आंसर आपका सही है। इसके बाद अगला सवाल सर है मैथ से, अगला क्वेश्चन आपके सामने है मैथ से 75 नंबर, 75 नंबर सवाल, 75 नंबर सवाल, एक और आसान सवाल, आयतन का लिखा हुआ। देखिए किसके बारे में बात कर रहा है, दो लंबवर्तीय बेलन है यहाँ पर, बेलन की त्रिज्याओं का अनुपात है दो अनुपात तीन, ऊंचाइयों का अनुपात है पांच अनुपात चार। दोनों बेलन के वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल और आयतन का अनुपात पूछा गया है। तो बेलन के बारे के, बेलन में दो फॉर्मूले यूज हो रहे हैं, दोनों ही यहाँ पूछे गए हैं। देखो बेलन का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है, two pi R H, two pi R one और एच वन। पहले को मैंने आर वन एच वन से लिख दिया, दूसरे को मैं लिखता हूं टू पाई are to और एच टू, are to और एच टू। देखो अनुपात बनाना है, दो से दो कट जाएगा, पाई से पाई कट जाएगा। आर वन का मान देखो दो है, आर वन का मान दो है और एच वन का मान देखिए पांच है, दो गुणा पांच दस। Are to का मान तीन है और एच टू का मान देखो कितना है, चार है। दस बटे बारह, ये कट भी रहा है दो से एक बार और ये दो से काट दो दो बार, यानी पांच अनुपात छह। ऑप्शन डी आपका सही है, आगे करने की जरूरत ही नहीं, अगर चाहो तो आयतन का अनुपात वैसे ही सही आ जाएगा ऑप्शन डी यहां पर, क्योंकि इसके वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल है पांच अनुपात छह। आयतन क्या होता है आप बताओ एक बार, बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच, बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच।
किसी भी आकृति का आयतन निकालना हो उसका बेसिक फॉर्मूला होता है आधार का क्षेत्रफल गुणा ऊंचाई, आधार का क्षेत्रफल गुणा ऊंचाई। तो यहाँ बेलन का आयतन पाई आर स्क्वायर एच, तो आर का स्क्वायर करना है, दो का स्क्वायर हो जाएगा चार, एच वन, एच वन का मान है पांच, चार गुणा पांच बीस, और यहां पर तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ, और एच का मान है चार, चार से चार कट गया, पांच अनुपात नौ। तो ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही जवाब था, पांच अनुपात छह और पांच अनुपात नौ। चलिए इसके बाद अगला सवाल है आपके सामने, अस्सी नंबर सवाल देना सर। अस्सी नंबर क्वेश्चन मैथ से है, औसत का एक आसान सवाल एवरेज से। एम संख्याओं का औसत एन स्क्वायर है, तो एम संख्याओं का योग हो जाएगा M N square, M N square. N संख्याओं का औसत एम स्क्वायर है, तो इनका योग हो जाएगा N M square, N M square. M plus N सारी संख्याओं का औसत कितना होगा, एम प्लस एन से भाग दे दो। औसत आसान सा बेसिक फॉर्मूला, राशियों का योग बटे राशियों की संख्या। तो देखो ऊपर दोनों में कॉमन आ रहा है एम इंटू एन, कॉमन ले लो एम एन, बचा क्या एन प्लस एम, नीचे भी क्या लिखा है एम प्लस एन, ये दोनों आपके कट जाने हैं, आपका आंसर होगा M N, M into N, option B आपका बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन मैथ से है, छियासी नंबर आप करा है सर, बताएं रीजनिंग के। हाँ बिल्कुल सर, नब्बे नंबर, छियासी नंबर क्वेश्चन। हाँ सर,
तो भाई फिर एक रीजनिंग का छोटा सा क्वेश्चन आया है। देखो यहाँ पर रैंकिंग टेस्ट से आपके सामने क्वेश्चन पूछा गया है कि उन्नीस लड़कों की एक पंक्ति में, तो आपको पता है कि टोटल आपके सामने कितना है, उन्नीस है। फिर क्या पूछा है, बाईं ओर से कौन सा स्थान है, बारहवां। सुरेश दाईं ओर से कौन सा है, बारहवां। तो दोनों के मध्य मिडल पूछा है यहाँ पर, आपको पता है। तो मध्य बराबर आपको पता है कि टोटल ये कर लेना होता है बारह और बारह कितना हो चुका है, चौबीस। अब ये देखो टोटल से ज्यादा चला गया, तो टोटल से ज्यादा चलते ही आपके सामने फॉर्मूला क्या था, दायां प्लस बायां, और माइनस आपके सामने क्या था, कुल प्लस कितना था, दो था। तो दायां प्लस बायां आप लोग कर लीजिएगा, बारह प्लस बारह आपके सामने चौबीस माइनस कुल कितना है यहाँ पर उन्नीस प्लस दो यहाँ पर कर दीजिएगा, तो बारह और बारह चौबीस माइनस उन्नीस और दो इक्कीस हो चुका है। तो चौबीस में से इक्कीस कैंसिल कर दो, आपके सामने कितना बचा है, तीन। तो आपके सामने यहाँ पर जो करेक्ट आंसर जाएगा वो क्या जाएगा, तीन। बस अब सीधा ही करना था, देखो कैलकुलेशन की आवश्यकता नहीं थी। मेरा क्या बताया हुआ है, जब बायां और दायां यदि टोटल से ज्यादा चला जाए तो कुल में आप ऐड कितना कर दो, दो और माइनस कर दीजिए वहां पर, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर था। और कौन सा सर आपका इससे पहले के नब्बे नंबर, लो सर, हाँ नब्बे।
नब्बे नंबर क्वेश्चन देखेंगे आप लोग, बेसिक ट्रिग्नोमेट्री का आसान सवाल आपके सामने है। नब्बे नंबर क्वेश्चन देखोगे आप लोग, देखिए डायरेक्ट आइडेंटिटीज पूछी है, डायरेक्ट सीधी सीधी ट्रिग्नोमेट्री की सर्वस्मी का आपसे पूछा गया है। आप लोग सब जानते हैं कि cosec square theta minus cot square theta बराबर एक होता है, cosec square theta minus cot square theta बराबर एक होता है। केवल माइनस के साइन के लिए कंफ्यूज कर रहा है आपसे ये, बाकी कुछ नहीं था। देखो इन दोनों में माइनस का साइन आप बाहर अगर कॉमन लेते हैं तो माइनस कॉमन आने से ये हो जाएगा माइनस का कोट स्क्वायर थीटा और ये हो जाएगा आपका प्लस का कोसेक स्क्वायर थीटा। बस केवल आपको कॉमन लेना था माइनस, और ये बेसिक आइडेंटिटी थी, और आपका यहाँ आंसर बनेगा माइनस का एक। कितना बनेगा? माइनस का एक। ऑप्शन बी आपका सही जवाब माइनस एक, क्योंकि आइडेंटिटी है डायरेक्ट ये cosec square theta minus cot square theta बराबर होता है एक, cosec square theta minus cot square theta बराबर होता है एक, तो यहाँ माइनस का साइन आएगा ना, माइनस एक बनेगा। देखिए 91 नंबर क्वेश्चन भी मैथ्स का है, घनमूल करना है, क्यूब रूट पूछ रहा है। ये जो नंबर लिखा है five one two triple zero, बहुत ही आसान सा सवाल आपके सामने क्यूब रूट का है। जीरो का एक जोड़ा बना तो जीरो लगा दो, और ये जानते हो आप लोग आठ का क्यूब होता है, अस्सी आपका सही जवाब ऑप्शन सी। इसके बाद सर पिचानवे नंबर क्वेश्चन मैथ से है, पिचानवे नंबर क्वेश्चन मैथ से है, नहीं रीजनिंग का चलो बता दें सर आप।
लो जी देखो कितना क्वेश्चन है, मतलब मिसिंग नंबर का सीधा क्वेश्चन पूछा है। देखो आपके सामने क्या पूछा है, आठ का आठ लिखा है, तीन का तीन लिखा है, छह का छह लिखा है, एक का एक लिखा है। आप भी लिख दो, दो का दो लिख दो, नौ का नौ लिख दो, तो उनतीस आ गया। और सेम कंडीशन है, देखो सेवन पहले लिखा है, फोर बाद में लिखा है, यहाँ पर तीन पहले पांच पहले, यहाँ पर जीरो पहले और दो बाद में, जीरो और दो, तो उनतीस जीरो दो, तो राइट आंसर आपके सामने कौन आ गया, उनतीस जीरो दो, ऑप्शन ए आ गया, तो नाइन्टी फाइव। इसके बाद में सर आपका कौन सा है, मैथ्स का? अच्छा पहले मैथ्स का लो।
109 नंबर क्वेश्चन देखोगे इसके बाद आप लोग मैथ से है, 109 नंबर 109, 109 नंबर पूरे पेपर में अगर सबसे अच्छे क्वेश्चंस की बात करी जाए तो वो ये है, दो नंबर मिलने चाहिए थे इस अकेले क्वेश्चन के अंदर, दो से भी ज्यादा नंबर दिए जाए तो बढ़िया। एक सवाल सिंगल अच्छा सवाल आया है मैथ्स में, एक बहुत, दो तो मिल ही रहे हैं, खैर एक नंबर और मिलना चाहिए इसमें एक्स्ट्रा से। 109 नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा सवाल, अगर पे, पूरे पेपर की बात करी जाए तो एक अच्छा सवाल है यहाँ पर। X बराबर लिखा है one upon one plus root two और आपसे पूछा गया है एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस तीन। एक्स दिखते ही आधे विद्वानों का दिमाग तो वैसे ही बंद हो जाता है, क्योंकि एक्स से काम पड़ा है और एक्स का काम वैसे होता नहीं है ज्यादा, बहुत महत्वपूर्ण। आपसे पूछा गया इस द्विघात समीकरण का मान बताओ, देखो क्या होगा, एक्स बराबर जो लिखा गया है मैं इसको लिख सकता हूं रूट दो माइनस एक, ये रूट दो प्लस एक है, इसका परिमेयकरण होता है रूट दो माइनस एक से गुणा और रूट दो माइनस एक से भाग।
रूट दो माइनस एक से गुणा और रूट दो माइनस एक से भाग। तो यहाँ नीचे बेसिक फॉर्म बनता है ए प्लस बी और ए माइनस बी का, A square minus B square, यानी एक्स बराबर बनता है रूट दो माइनस एक, एक्स का मान आता है कितना, रूट दो माइनस एक। अब यहाँ पर केवल आपको पक्षांतरण करना है, एक्स प्लस एक का होल स्क्वायर कर दोगे बराबर में रूट दो का स्क्वायर होगा, रूट दो का स्क्वायर। ए प्लस बी का होल स्क्वायर अगर आपको याद है तो आसान था सवाल आपके लिए, A square plus B square और प्लस टू ए बी, दो एक्स बनेगा ये, बराबर रूट दो का स्क्वायर कितना होता है, दो। अब देखो क्या पूछा गया, एक्स स्क्वायर आ गया, प्लस का दो एक्स भी आ गया, प्लस में तीन चाहिए मुझे, यहां पर एक है, दोनों तरफ आप दो ऐड कर दो तो एक्स स्क्वायर प्लस तीन और प्लस दो एक्स, दोनों तरफ मैंने दो ऐड करा तो दो प्लस दो भी कितना हो जाएगा, चार। तो आपका जवाब बनता है यहाँ पर चार। तो आसान और अच्छा सवाल था, पूरी मैथ्स में एक सिंगल क्वेश्चन बहुत बढ़िया अच्छा सवाल है, 109 नंबर। इसके बाद सर, इसके बाद आता है मैथ्स का क्वेश्चन आपके सामने, 118 नंबर क्वेश्चन है सर मैथ्स, 118 नंबर क्वेश्चन। देखिए त्रिभुज का एक आसान सा क्वेश्चन आप सबको आता होगा। एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, कोण ए का दो गुना, कोण बी का तीन गुना और कोण सी का छह गुना, ये सब क्या लिखे हैं, बराबर में लिखे हैं। दो एक, तीन बी और छह सी सब बराबर में है, ए बी सी का मान बताना है। तो आसान सा सवाल था, लेकिन ये गलती होने की संभावना रखता है। आसान दिख रहे हैं जरूर सारे के सारे, लेकिन ऑप्शन ऐसे रखे गए हैं कि जल्दबाजी में गलत हो रहे हैं। ए बी सी का अगर अनुपात बनाओ तो ए को छुपाओ, तीन गुणा छह अठारह, बी निकालना है तो बी को छुपाओ, दो गुणा छह बारह, और सी निकालना है तो सी को छुपाओ, दो गुणा तीन छह। अनुपात बनेगा छह तीन अठारह, छह दो बारह और छह एक छह, तीन दो एक, तीन दो पांच और एक छह, छह बराबर एक सौ अस्सी डिग्री, एक बराबर कितना हो जाएगा तीस डिग्री, एक बराबर तीस, तीस गुणा तीन नब्बे, तीस गुणा दो साठ और तीस गुणा एक तीस। आपका आंसर नब्बे, साठ और तीस, सही आंसर बनता है यहाँ पर ऑप्शन ए। हाँ सर, अब बताओ सर आप लोग। हाँ सर, एक सौ बाईस नंबर बता दो, रीजनिंग मैथ्स दोनों का ही
<laughs> मिक्सर मौसम बनाया इसने।
के लिए लिखा गया है।
<laughs> देखो यहाँ पर सीधा सीधा क्वेश्चन क्या पूछा है, पांच सेंटीमीटर भुजा के दो घनों को जोड़कर एक घनाभ बनाया जाता है, तो इस प्रकार बड़े इस प्रकार बने घनाभ की लंबाई, मतलब यहाँ पर क्यूब देखिए क्यूबॉइड के अपने पास पूछा है, तो आपको पता है यहाँ पर कितने घन, दो घन जोड़कर बोला है ना, तो एक घन की भुजा कितने सेंटीमीटर है, पांच, तो दूसरे की भी ऐड कर दो कितना आ गया पांच, पांच और पांच कितना आ गया दस, तो सीधा आंसर कितना पूछा है, दस पूछा है। ठीक है, तो ये था आपका मैथ्स और रीजनिंग का। अब हमारे साइंस वाले सर मौसम बनाने के लिए आ रहे हैं, अजय देवगन साहब, आओ सर। <laughs>
सभी को नमस्कार, मैं संदीप बंसल आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो चलिए आज का पेपर जो पहले शिफ्ट में हुआ है उसके आंसर की देखते हैं। मैथ और रीजनिंग के आप देख चुके हो। शुरू करते हैं साइंस के बढ़िया लेवल, अच्छे सवाल हैं, ऐसा भी नहीं है कि आपने नहीं पढ़े हो। लगभग 25 सवाल साइंस और टैक्स से संबंधित है और 25 में से अपना रेशियो कल से वही चल रहा है, 23 24 25 सवाल आ रहे हैं, जिनमें से 17 18 19 ऐसे नोट्स में है, तो 70% भी कवर हो रहा है, बहुत बड़ी बात है। आपके तो बल्ले बल्ले है, अगर आप नोट्स भी पढ़ के चले गए तो आपको किसी प्रैक्टिस की आवश्यकता है ही नहीं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल आपके सामने है, पहला क्वेश्चन निकालिए सर। चलो चलो चलो, फर्स्ट क्वेश्चन, मेंडल के अनुसार एक द्विसंकर संकरण के द्वितीय संतति पीढ़ी का लक्षण प्रारूप, फीनोटाइप पूछा है, जीनोटाइप नहीं पूछा है, लक्षण प्रारूप पूछा है। द्विसंकर संकरण, द्विसंकर संकरण का मतलब कौन से नियम हो गया अपना? स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम। कौन सा नियम हो गया? स्वतंत्र अभ्युहन का नियम हो गया। क्वेश्चन का सही जवाब option B is the correct answer, 9331, 9331। चलिए अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार निकालिए, साइंस टेक का सवाल है। किसके बीज के द्वारा एक दूध जैसी सामग्री बनाई जाती है? चना, जौ, मक्का, सोयाबीन। आपने अक्सर देखा होगा आजकल हेल्दी दूध पीने का चलन चल गया है, सोया मिल्क बोलते हैं उसे। सोया मिल्क आता है, सोया सॉस आती है, तो सोया मिल्क, सोयाबीन से दूध बनता है। क्वेश्चन का सही जवाब option D is the correct answer, simple सवाल है। अगला सवाल अपना जाता है क्वेश्चन नंबर छह। सीधे सीधे आपके नोट्स में लाइन लिखी हुई है कि किस विटामिन को हार्मोन विटामिन की संज्ञा दी जाती है और कैल्शियम नाम आ गया कैल्सीफेरॉल, विटामिन डी। क्वेश्चन का सही जवाब option B is the correct answer, vitamin D. उसके बाद में अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर टेन साइंस टेक का सवाल है। क्वेश्चन नंबर दस क्या कह रहा है? रुधिर वर्ग बी, बी किस किस व्यक्तियों को रक्तदान कर सकता है? तो हमने क्या सीखा था कि सेम वर्ग समान समूह अपने से लेगा अपने को देगा और <coughs> सॉरी सर्वग्राही सभी का खून लेगा। तो बी किस किस को दे सकता है? ए को नहीं दे सकता, ए को नहीं दे सकता, बी को दे सकता है लेकिन ओ को नहीं दे सकता, बी को दे सकता है और सर्वग्राही को दे सकता है। सर्वग्राही कौन है? ए बी। क्वेश्चन का सही जवाब option C is the correct answer. चलिए अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर बारह। एक परिभाषा पूछी गई है और मैं अक्सर आपको 18 परिभाषा लिखाता हूं और मैं हमेशा कहता हूं कि आनुवांशिक से संबंधित शब्दावली वर्डोलॉजी में 18 में से एक सवाल हर एग्जाम में मोस्टली पूछा जाता है। और क्वेश्चन आ गया आपका, विषम युग्मकी संतान पहली पीढ़ी में बनेगा जिसका नाम क्या रहेगा, मान लो टीटी। इसका संकरण करा रहे हैं समयुग्मजी जनक। समयुग्मजी जनक में आपके कैपिटल टी कैपिटल टी भी हो सकता है, स्मॉल टी स्मॉल टी भी हो सकता है। ये प्रभावी है जनक है, डोमिनेंस नेचर का, ये अप्रभावी है, रिसेसिव है। अब बात ये आती है कि भाई इसमें से अगर इससे कराओ तो तो कहलाएगा दूसरा और इससे कहलाओ तो कहलाएगा परीक्षण वाला, है ना। अब बात यहां पर आती है कि सर परीक्षण संकरण आंसर बन जाएगा क्या? उसने ये थोड़ी ना बोला है कि प्रभावी जनक से करवाना है, ये तो उसने बोला ही नहीं। उसने ना ये बोला कि प्रभावी से कराओ ना अप्रभावी से। तो जब संतान का पौधों के अंदर संतति जो पौधा है उसका संकरण जब अपन प्रभावी आए प्रभावी से कराएं तो उसको बैक क्रॉस कहते हैं। क्वेश्चन का सही जवाब option B is the correct answer, पूर्व संकरण। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन 21 नंबर का सवाल है आपके सामने, 21 नंबर का क्वेश्चन है और सीधे सीधे तीसरे लाइन, इस टॉपिक में मैंने हमेशा आपको तीसरी लाइन लिखाई है कि भारत के अंतर्गत जैव पेटेंट कितने वर्ष के लिए दिया जाता है, 20 वर्ष के लिए दिया जाता है। क्वेश्चन का सही जवाब आपका कितना हो गया, 20 वर्ष। क्वेश्चन का आंसर 21 का सवाल का आंसर होगा ऑप्शन सी, 20 वर्ष के लिए दिया जाता है। इसके बाद में आते हैं आपका अगला सवाल जो आता है, अभी बताते हैं आपको। क्वेश्चन नंबर है आपका 35, क्वेश्चन नंबर 35 निकालिए। एक दर्पण है, दर्पण से अपन को उल्टा और बड़ा प्रतिबिंब बनाना है। एक दर्पण में किसी वस्तु है, कोई वस्तु का नाम दे दिया एक्स, उसका प्रतिबिंब उल्टा बनना चाहिए और वस्तु से बड़ा। समतल दर्पण उल्टा देता ही नहीं है, उत्तल दर्पण हमेशा सीधा देगा और छोटा देगा। बड़ा मतलब बड़ा भी चाहिए और उल्टा भी चाहिए। Option A is the correct answer. अवतल दर्पण डायरेक्ट उसकी प्रॉपर्टी पूछ लिए। चलिए अगला क्वेश्चन है उनतालीस, थर्टी नाइन, थर्टी नाइन एलडीसी का सवाल है, बार बार बोलता रहता हूं, एलडीसी के क्वेश्चंस को देख के जाओ। लास्ट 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 2018-17 जो भी एलडीसी के चार पांच पेपर हुए थे उसमें सवाल आया था सौरमंडल से बाहर सबसे पहला जो यान भेजा गया था वो नासा का था, जिसे बोलते हैं NASA space probe, NASA space probe बोलते हैं। 2 मार्च, मैंने डेट भी लिखा रखी है आपको नोट्स में, 2 मार्च 1972 की बात है। तो ये नाम है Pioneer 10, option C is the correct answer, Pioneer 10। चलिए अगला क्वेश्चन आता है 43, 43, 43 निकालिए, कहां है 43 है गया। देखो 19 अप्रैल 1971 की बात है, 19 अप्रैल 1971 की बात है और world world's first space station, world first space station launched by union, किसके द्वारा? सोवियत संघ के द्वारा, है ना, सोवियत यूनियन के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। तो ये एक स्पेस स्टेशन है, ये गलत लिखा हुआ है, सैल्यूट नहीं होता, ये होता है S A L Y U T first. इन्होंने क्वेश्चन के अंतर्गत जो है क्वेश्चन में ही मिसप्रिंट है, सैल्यूट नहीं होता, स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, S A L Y U T first है। ये सोवियत संघ रशियन है, पहला वर्ल्ड का स्पेस स्टेशन है जो 19 अप्रैल 1971 को लॉन्च किया गया था। तो याद रखना ये स्पेलिंग मिस्टेक दे रखी है, S A L Y U T first होगा। क्वेश्चन नंबर 43 का जो आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन सी, अंतरिक्ष यान स्पेस स्टेशन। उसके बाद में अगला सवाल जो आपका आता है 43 के बाद में नंबर आता है 48। तो साइंस का सवाल है 48, कहाँ है 48? ये गया। The compound which gives alcohol on reduction, इन चारों में से किसका अपचयन किया जाए, रिडक्शन किया जाए कि अल्कोहल प्राप्त हो। तो देखो एल्किल नाइट्राइट आंसर बनेगा, R O N double bond O. अगर आप इसका अपचयन कर दोगे तो यहां से एन एच थ्री निकलेगी, यहां से एच टू निकलेगा, अमोनिया और जल, और साथ में बनेगा एल्किल, ये बन गया एल, ये बन गया अल्कोहल। तो ये अल्कोहल किससे आएगा? ऑप्शन सी से आएगा, alkyl nitrite. Option C is the correct answer. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, और नेक्स्ट क्वेश्चन गोस, 64 नंबर का सवाल है, 64 आ जाइए, बड़े मजेदार बात बताऊंगा आपको। 64 में चार ऑप्शन में आंसर ही नहीं बैठेगा, क्या टिक करोगे? सवाल क्या है? पारिस्थितिकी, ecology term was coined by, ये इकोलॉजी पारिस्थितिकी शब्द किसने दिया था? ये इकोलॉजी शब्द पारिस्थितिकी शब्द जो दिया था वो दिया था अर्नेस्ट हैकल ने। किसने दिया था? अर्नेस्ट हैकल ने दिया था। चार ऑप्शन हैं, चार में ब्राउन भी नहीं है, खुराना भी नहीं है, अरस्तु भी नहीं है, रीटर भी नहीं है, क्या करोगे? कुछ नहीं कर सकते। सवाल का आंसर तो ये बनेगा अर्नेस्ट हैकल। एक्चुअल में अर्नेस्ट हैकल जो थे वो फॉलोवर थे। किसके फॉलोवर थे? एच जी रीटर के फॉलोवर थे, लेकिन रीटर ने इकोलॉजी शब्द नहीं दिया था, इकोलॉजी शब्द अर्नेस्ट हैकल ने दिया था। तो अकॉर्डिंग टू मी अगर मानेंगे आंसर तो वो ये मानेंगे, लेकिन मेरे ख्याल से तो ये भी आंसर नहीं होना चाहिए, आंसर होना चाहिए इसका अर्नेस्ट हैकल। तो इसको स्टार मार्क कर लो, मैं इसका जवाब आपको नहीं दे सकता। क्यों? क्योंकि ये शब्द दिया था अर्नेस्ट हैकल ने। हो सकता है कि बोर्ड रीटर आंसर मान ले, क्यों? क्योंकि हैकल रीटर के फॉलोवर थे, लेकिन मैं कुछ नहीं कह सकता। अब ये बोर्ड के ऊपर है, क्वेश्चन को डिलीट करेगा या रीटर आंसर मानेगा, लेकिन वास्तविकता तो यही है, आप चेक करना, अर्नेस्ट हैकल ने ही पारिस्थितिकी इकोलॉजी वर्ड को दिया था। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 66, डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? करंट का सवाल है। अब्दे सर आपको इसकी पूरी व्याख्या कर देंगे, लेकिन फिर भी इसका आंसर मैं बताता हूं। जब मैंने बोल दिया ये जो बने थे 2022 में डीआरडीओ के अध्यक्ष, वो है समीर वी कामत, समीर वी कामत। चलिए अगला सवाल है 67 नंबर का सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है। 67, dash diet is recommended for patients suffering from disease. Dash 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 की फुल फॉर्म क्या होती है? Dietary, dietary approaches to stop. अब देखो एच का मतलब ही क्या है? हाइपरटेंशन, उच्च रक्तचाप, जिसको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या होती है उनको ऐसी चीजें खानों की खाने की अनुमति नहीं दी जाती जिनसे ब्लड प्रेशर हाई हो जाए। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब जाएगा option B is the correct answer, hypertension. इसी में ही इसका आंसर छुपा हुआ था, एच की फुल फॉर्म पूछी गई है। इसी के बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। <coughs> अगला क्वेश्चन आता है 73, 73, 73 सवाल क्या है, पढ़िए। अधिकांश रोगजनक जीव जो अतिसार का कारण बनते हैं, अतिसार का मतलब क्या बता दिया उसने? डायरिया बता दिया। अतिसार का आंसर क्या बताया? डायरिया। दस्त वाली बात कर रहा है, दस्त काहे से लगते हैं? बूंदों से तो जुकाम खांसी होती है, पशु का व्यक्ति से संपर्क से कोई भी रोग हो सकता है, कीड़े के काटने से ज्यादातर बुखार, मलेरिया ऐसी चीजें होती है, डेंगू, स्वाइन फ्लू, चिकनगुनिया। मल मौखिक मार्ग से मुंह के द्वारा गंदा पानी या मल जैसे पदार्थ को खा लेने पर दस्त हो सकते हैं। इस क्वेश्चन का सही जवाब option is the correct answer. अगला सवाल चौहत्तर नंबर, चलिए 74 असत्य कथन को छांटना है। ग्रेफाइट में इलेक्ट्रॉन होते हैं, विस्थानीकृत बिल्कुल होते हैं। ग्रेफाइट को स्नेहक ल्यूब्रिकेंट के रूप में इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल करते हैं। ग्रेफाइट में विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती, किसने कह दिया? हीरा में नहीं होती है, लेकिन कार्बन के अपरूप ग्रेफाइट में होती है। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन मिलता है। तो ये गलत दे रखा है। ग्रेफाइट की षटकोणीय जाल की परतीय संरचना होती है, बिल्कुल सही जवाब है। तो बोल रहा है असत्य कथन छानो, छाटो, तो option C is the correct answer. Graphite विद्युत धारा प्रवाहित नहीं करता, ये गलत दिया हुआ है। चलिए चलते हैं अगला क्वेश्चन आपका आता है 77 नंबर, सतहत्तर नंबर का सवाल आपकी स्क्रीन पर, साइंस से संबंधित बहुत बढ़िया अच्छा लेवल है और मिक्सअप है, ना कोई हार्ड है ना कोई इजी है, बिल्कुल हार्ड क्वेश्चन भी है इजी भी है, मॉडरेट लेवल बढ़िया बनाया है, लेकिन एक दो क्वेश्चंस में मिसप्रिंट है, ऑप्शंस नहीं मिल रहे हैं या क्वेश्चन ही मिसप्रिंट है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या, निम्न में से कौन सी अभिक्रिया नहीं होती है? अब देखो Zn और Fe, अब रिएक्टिव सीरीज यहाँ काम आएगी। रिएक्टिव सीरीज में Zn ऊपर आता है, Fe नीचे आता है, तो Zn इसको स्थापित कर देगा, होगी। Mg ऊपर आएगा, Cu नीचे आएगा, ये भी होगी। Ki plus Cl2, K जो है वो Cl को अपने साथ ले लेगा, ये भी होगी। लेकिन देखो Zn Mg को विस्थापित नहीं कर सकता क्योंकि रिएक्टिव सीरीज में Mg ऊपर आता है, Mg Zn को विस्थापित डिस्प्लेस कर सकता है, लेकिन Zn Mg को नहीं कर सकता, यह अभिक्रिया नहीं होगी। Option B is the correct answer. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है वो अपना है 89 नंबर, नवासी नंबर का सवाल है। 89 नंबर का क्वेश्चन है, जूट पूछा है, जूट तंतु का मुख्य घटक कौन होगा? जूट फाइबर। तो देखो जूट में चारों ही होते हैं, चारों ही होते हैं, लिग्निन भी होता है, हेमिसेलुलोज भी होता है, पैक्टिन भी होता है, सेलुलोज। लेकिन उसने क्या पूछा है, मुख्य घटक सर्वाधिक मात्रा कौन होगी? तो देखो सेलुलोज होता है लगभग चौसठ पॉइंट चार परसेंट करीब, पैक्टिन जो है वो जीरो पॉइंट दो परसेंट करीब होता है, लिग्निन जो होता है वो ग्यारह पॉइंट आठ परसेंट करीब होता है, हेमिसेलुलोज आपके होता है लगभग बारह परसेंट। तो इसमें सबसे ज्यादा मात्रा किसकी आ रही है? इसकी। Option D is the correct answer, cellulose. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, और ये रहा आपके सामने अगला सवाल 97, बढ़िया सवाल, सिंपल सा सवाल है, और मैंने कहा था कि भौतिक रासायनिक परिवर्तन से एक ना एक सवाल हर से हर एग्जाम में आने वाला है। निम्न में से भौतिक परिवर्तन पहचानना है। मैग्नीशियम रिबन का दहन, दहन जलाना, राख हो जाएगा, है ना, तो वो तो क्या हो जाएगा अपना रासायनिक परिवर्तन। लोहे में जंग लगना रासायनिक परिवर्तन, मोम का जलना, मोमबत्ती का रासायनिक भौतिक दोनों ही रहेंगे, लेकिन बर्फ का पिघलना, पानी का जमना केवल भौतिक परिवर्तन है। क्वेश्चन का सही जवाब option C is the correct answer. इसके साथ अपना अगला सवाल जाता है क्वेश्चन नंबर 108, क्वेश्चन नंबर 108 ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर 108। देखो प्रिज्म का पूरा डायग्राम उठा के दे दिया। यहां पर क्या किया, व्हाइट कलर आया, दो प्रकाश में बदला, दोनों प्रकाश झुक गए, उल्टा प्रिज्म लगा दिया, दोनों प्रकाश मिल गए और फिर से लाइट निकल गई। अरे तो भैया व्हाइट कलर गई थी तो निकलेगी भी कैसी, अरे व्हाइट कलर ही तो निकलेगी। तो उसने पूछा कि निर्गत किरणों के बारे में क्या कहा जा सकता है, निर्गत किरणों के बारे में क्या कहा जा सकता है? रेड लाइट होगी, निर्गत किरण, निर्गत किरण तो एक ही निकलेगी, क्यों? क्योंकि उल्टा प्रिज्म कर दिया। क्वेश्चन का सही जवाब जैसी आ रही थी वैसी निकलेगी। Option B is the right answer, सफेद प्रकाश।
111 नीचे नीचे 111, 111 रक्त कोशिकाएं, ब्लड सेल्स की बात कर रहा है, जो शरीर को जीवों से और अन्य भारी पदार्थों से सुरक्षित करती है। बीमारियों से कौन बचाव करता है? लसिकाणु लिम्फोसाइट्स करती है, प्लेटलेट्स करती है, पट्टिकाणु या एरिथ्रोसाइट ये तो नहीं करेगी। अब बचे कौन अपने पास? लिम्फोसाइट बचा और ल्यूकोसाइट बचा, श्वेताणु बचा, लसिकाणु बचा। अब फंस गए सर, डब्ल्यूबीसी करती है, बिल्कुल करती है। अब लसिकाणु होती है लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट में दो होती है, एक टी और एक बी। बी लिम्फोसाइट क्या करती है? प्रतिरक्षी पदार्थों का निर्माण करती है। और टी लिम्फोसाइट क्या करती है? प्रतिरक्षा प्रणाली को प्रेरित करती है। अब ये पूछ रहा है कि सुरक्षा कौन करेगा, वो प्रेरित करेगी तो सारी लसिकाएं या फिर सारी लिम्फोसाइट्स मिलकर करती हैं। क्वेश्चन का सही जवाब option A is the right answer, श्वेताणु होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। 120 नंबर का सवाल है। 120 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है ऊपर 120, सामान्य दृष्टि वाले युवा वयस्क के लिए निकट बिंदु की दूरी कितनी होती है? हर कोई जानता है 25 सेंटीमीटर होती है। स्पष्ट दृष्टि की निकट निकटतम दूरी कितनी होती है? न्यूनतम 25 सेंटीमीटर। उसके बाद में अगला सवाल है 123 नंबर का सवाल। 123 नंबर का क्वेश्चन क्या है देखिए, निम्न में से कौन सा साबुन बनाने में काम नहीं आता? स्टेरिक आता है, लॉरिक आता है, पामिटिक आता है, बेंजोइक नहीं आता। क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। इसके बाद में अगला सवाल 128 नंबर का <laughs> हर कोई जानता है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि मेंडल ने कौन से पौधे पर प्रयोग किए थे, तो कौन से पौधों पर नियम दिया था? समुद्री अर्चिन, भृंगो, सरसों, मटर पर। Option C is the correct answer. इसी के साथ चलते हैं अपन अगले सवाल पे। एक सौ उनतालीस, एक सौ चालीस, वन फोर्टी। हालांकि ये आप ज्योग्राफी में भी पढ़ सकते हो, साइंस टेक का भी सवाल है, है ना, जंतु पादपों का आर्थिक महत्व का। ऊंट अनुसंधान केंद्र स्थित है कौन से जिला में है साहब? ऊंट अनुसंधान केंद्र किस में स्थित है? बीकानेर में स्थित है। तो क्वेश्चन का सही जवाब होगा option A is the correct answer. और इसी के साथ अंतिम 25 सवाल आए आपके, और लास्ट 150 नंबर का सवाल स्टार्टिंग साइंस से और एंड भी साइंस से। 150 नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है आपका? उत्तल लेंस की क्षमता होती है। बताइए भाई, उत्तल लेंस की क्षमता, उत्तल लेंस को धनात्मक पॉजिटिव लेंस कहते हैं। क्वेश्चन का सही जवाब option D is the correct answer. ये सवाल थे 25, जिनमें से 17, 18, 19, मतलब रेशियो मान लो आप 20 के करीब जो है वो अच्छे थे, 4-5 सवाल टफ हैं, दो एक मिसप्रिंट था, एक का ऑप्शन ही नहीं मिला। चलिए इसी के साथ मैं आपको अंग्रेजी के क्वेश्चंस के भी आंसर टिक करवा देता हूं। क्वेश्चन नंबर सेवन, क्वेश्चन नंबर 7 है, अमेंडमेंट के लिए सही परिभाषिक शब्द क्या है? अमेंडमेंट क्या होता है? संशोधन। क्वेश्चन नंबर 7 बोलते हैं ना कि संशोधन हुआ, अमेंडमेंट हुआ, ये इतने नंबर का हुआ, उतने नंबर का हुआ। तो क्वेश्चन नंबर 7 है, अमेंडमेंट का मतलब क्या है? क्वेश्चन नंबर 7 निकालिए, ये गया। अमेंडमेंट का मतलब क्या होता है? क्वेश्चन का सही जवाब संशोधन, option C is the correct answer. 8 number का सवाल पढ़िए, choose the correct alternative from translation of the technical term. Technical term अनुपूरक, अनुपूरक किसे कहते हैं? सप्लीमेंट को कहते हैं। Option C is the correct answer, supplement होगा, बिल्कुल सही जवाब है।
बड़ा सिंपल, बड़ा अच्छा। पंद्रह नंबर का सवाल पे आइए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, convert the following indirect speech into direct speech, मतलब इनडायरेक्ट को डायरेक्ट में बदलना है। He required whether his name was not Ahmad, तो he require, he inquired, sorry, he inquired whether his name was not Ahmad. He said to him, he said to him तो सही है, लेकिन was not your name Ahmad गलत हो गया। He said गलत, सेड गलत, he said to him सही है, is not him name Ahmad गलत, he said to him is not your name Ahmad, बिल्कुल सही जवाब, option D is the correct answer. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अपना, क्वेश्चन नंबर अंग्रेजी का आता है छत्तीस नंबर का सवाल। आ जाइए साहब, फ्रीडम की बात कर रहा, फ्रीडम स्वतंत्रता की, इसका विलोम शब्द बताना है, फ्रीडम का विलोम शब्द बताना है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, choose the correct antonym of the following word from the option given. Freedom, freedom का मतलब स्वतंत्रता, लिबर्टी भी स्वतंत्रता, इंडिपेंडेंस भी स्वतंत्रता, अनचेंज्ड भी क्या होता है स्वतंत्रता। ऑप्शन डी स्लेवरी का मतलब क्या होता है, दास बनना, गुलामी करना, गुलामी करना, स्लेवरी ऑप्शन बनेगा। ये तो क्या ही बोलूं अब मैं, बच्चा बच्चा जानता है। Fifty three, fifty three number, fifty three number, fifty three, नहीं, fifty three number, choose the correct preposition choose करना है in the fill in blank. Warning, no authorised personnel beyond this point, besides this point, since this point. अरे ऑफ दिस पॉइंट, सिंपल सी बात है। वार्निंग दे रखा है, नो ऑथराइज्ड पर्सनल है ना, ऑफ दिस पॉइंट, इस पॉइंट के ऊपर, option A is the correct answer. चलिए उसके बाद में fifty nine, replace the underlined part. fifty nine, replace the underlined part of the following sentence with one word from the options given below. She teaches the science of the live plants. अरे तो साइंस का सवाल आ गया, अंग्रेजी में डाल दिया, गलत बात। ये तो क्वेश्चन साइंस का था, पर वो इंग्लिश के अंतर्गत इसको फ्रेम करके बना दिया है कि प्लांट्स की लाइफ का अध्ययन साइंस के अंतर्गत। अब देखो जूलॉजी क्या होता है, जंतु विज्ञान। एक बच्चे ने मुझे अभी कल परसों ही एक मैसेज किया था, मेरे पास व्हाट्सएप पे भी पड़ा होगा कि सर जूलॉजी का हिंदी मतलब क्या होता है <laughs> तो वही पूछ लिया था। देखो ये जंतु विज्ञान होता है, यहाँ जंतुओं का अध्ययन करते हैं। ये पैथोलॉजी है, पैथोलॉजी में लैब, रोगों के ज, रोग रोगाणुओं का अध्ययन किया जाता है। बॉटनी और बायोलॉजी, बायोलॉजी जीव विज्ञान होती है, जीव विज्ञान मनुष्य शरीर से संबंधित, जीव विज्ञान में जंतु पादप सब कुछ आ जाता है। अब वो पूछ रहा है केवल प्लांट्स, प्लांट्स में बॉटनी आता है, इसको वनस्पति विज्ञान या पादप शास्त्र कहते हैं। Option D is the correct answer. बिल्कुल साइंस इंग्लिश मिक्स कर दिया है, क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन डी, इसलिए मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। अगला सवाल आता है भाई इकसठ नंबर, ओ माय गॉड, एक पैराग्राफ दे रखा है, वो <laughs> पैराग्राफ आपको पढ़ना है। अब आप पढ़ लीजिएगा, पैराग्राफ दे रखा है, हाँ ये इकसठ, और इस क्वेश्चन का सही जवाब दो होगा, पैसेज दे रखा है, पैसेज का आंसर निकालना है। चलिए इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा discussing research into the symptoms of bacterial infection, option D is the correct answer. वैसे तो ये भी साइंस से संबंधित सवाल लग रहा है, सुपरबग, अरे सुपरबग पूछ लिया, ये भी साइंस का सवाल है। सुपरबग जो है वो मानव के द्वारा निर्मित जैव तकनीक के अंतर्गत प्रथम मानव द्वारा निर्मित कृत्रिम जीवाणु है सुपरबग। सुपरबग जो कि सीडोमोनास पुटिडा के जरिए बनाया गया था। ये तेलीय अपशिष्ट पदार्थों का अपघटन करने में क्या है, कैपेबल है, सक्षम है। अमेरिका ने जब पेटेंट ले रखा है इस पे सुपरबग पे। क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन डी होगा। ये भी साइंस का अंग्रेजी मिक्स करके बना दिया सवाल। चलिए अगला सवाल अंग्रेजी का आता है अठहत्तर। अठहत्तर का सिनोनिम बताना है आपको, समानार्थी शब्द बताना है डिफॉर्म का। डिफॉर्म का, डिफॉर्म का समानार्थी शब्द क्या होगा? फैशन होगा, ब्यूटीफुल होगा, मोल्ड होगा, distort. Option B is the correct answer. Distort होगा, डिस्टॉर्शन बोलते हैं ना, डिस्टॉर्शन, डिस्टॉर्ट होगा। डिफॉर्म मतलब डिस्टॉर्ट करना, फॉर्म मतलब बनाना, डिफॉर्म मतलब तोड़ना, डिस्टॉर्शन करना, नष्ट करना, तो डिस्टॉर्ट आंसर बन जाएगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है इंग्लिश से संबंधित सवाल 105, 105। बताओ 105 में एक अंग्रेजी का सेंटेंस दे दिया और हिंदी आपसे बुलवा ली गई है। बिल्कुल बढ़िया सिंपल सा सवाल है। Translate the following sentence into Hindi. He called a taxi for me. उसने मुझे टैक्सी पुकारा नहीं, he called a taxi for me, मेरे लिए, वह मेरे लिए एक टैक्सी लाया, वो थोड़ी ना लाया, उसने मुझे एक टैक्सी कहा नहीं, उसने मेरे लिए एक टैक्सी बुलाई। क्वेश्चन का सही जवाब option B is the correct answer 105 का। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, और नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका आता है अंग्रेजी का, इंग्लिश का, और वो सवाल है आपका 130 नंबर का सवाल है। बोल रहा है कि choose the correct option, the tone of a circular should, circular के टोन का मतलब क्या होना चाहिए? Remain the same for any kind of audience, be humorous होगा, बी स्ट्रिक्ट होगा, या different for different kinds of audience होगा। अरे सिंपल सी बात है, सर्कुलर की बात कर रहा है, क्या होना चाहिए? Remain the same for any kind of audience, किसी भी श्रोता के लिए सेम रहेगा। Option is the correct answer 130 का। और ये आता है आपका अगला सवाल 141, 141 नंबर का सवाल है। वॉइस चेंज करनी है, इसकी वॉइस चेंज करनी है। Who teaches you such things, who teaches, तो हु में क्या चल जाएगा? बाई हुम, तो ये तो गलत हो गया। By whom, who teaches you, तो बाई हुम आर यू, तो आर यू, हु, यू के बाद वर लगा रखा, गलत हो गया, तो ये तो वैसे ही दिख गया सीधे सीधे। ऑप्शन बी होगा by whom are you taught such things, option B is the correct answer. Active passive voice की बात कर रहा है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, और अगला क्वेश्चन है 144।
144, fill in the blank with the appropriate article fill करना है। अरे eat banana every day to keep yourself healthy, zero article, zero तो क्या लगेगा, the N A, the banana, banana को दा तो कह नहीं सकते, वो तो स्पेशलाइजेशन हो गया। अब बचा एन, तो ये तो स्वर जो है वो ए यू आई यू वोवल तो आ ही नहीं रहा, तो आंसर क्या बन गया, option D is the correct answer, a banana. चलिए अगला सवाल आता है 149। चलिए एक सौ उनचास नंबर का आंसर क्या बनेगा, choose the correct tense of verb given the bracket. Tense बताना है आपको। Do you speak English, spoken, अब डू यू आ रहा है, डू यू तो ये तो प्रेजेंट में चला गया, स्पीकिंग तो प्रेजेंटिंग कंटिन्यूअस में चला जाएगा, स्पोक पास्ट में चला गया, स्पीक आंसर बन जाएगा, option B is the correct answer. Do you speak English, बिल्कुल सही है। ये लो साहब, ये आपके इंग्लिश के सवाल थे, बने रहे, बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं स्वागत करता हूं अवधेश सर का, वो आपको पॉलिटी के संबंधित क्वेश्चन कराने वाले हैं। मैंने आपको अब आपकी मैथ हो गई, रीजनिंग हो गई, साइंस हो गई, इंग्लिश हो गई, अब आप पॉलिटी के आंसर्स देखिए। धन्यवाद।
हाँ जी, तो अब आप पॉलिटी और करंट के क्वेश्चन सॉल्व करोगे। सबसे पहला प्रश्न आता है प्रश्न संख्या पांच, पांच नंबर और एक करंट का प्रश्न है, और आपसे इसके अंदर पूछा गया है कि जो अरुण जल विद्युत परियोजना है, अरुण विद्युत जल परियोजना भारत एवं किस देश के सहयोग का परिणाम है। तो देखिए अरुण अरुण जल विद्युत परियोजना की बात करें तो ये परियोजना नेपाल के अंदर है। पहली बात तो आपको ये ध्यान रखना है, इसका विकल्प जो सही होगा वो ए होगा। और ये जो अरुण नदी है उस अरुण नदी पर भारत और नेपाल के सहयोग से छह सौ उन्यासी मेगावाट की विद्युत परियोजना है, इसका संचालन किया जा रहा है। और ये भारत की पहली, यानी आप यूं कह सकते हो कि विदेशी निवेश परियोजना के अंतर्गत आती है, तो इसका सही विकल्प होगा ए। इसके बाद अगला जो प्रश्न आता है वो आता है प्रश्न संख्या चौदह। और प्रश्न संख्या चौदह की बात करें तो ये पॉलिटी से संबंधित है और इसके अंदर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान के मुख्यमंत्री पद का नहीं है। यानी यहां से ये पूछा गया कि भाई मुख्यमंत्री जो पद है उसके अंदर कौन कौन सी चीजें शामिल है, यानी जब कोई व्यक्ति मुख्यमंत्री बनता है तो वो ऑटोमेटिक किन किन चीजों का सदस्य या अध्यक्ष बन जाता है। तो देखिएगा, पहला है राष्ट्रीय विकास परिषद का सदस्य, तो बिल्कुल ये राष्ट्रीय विकास परिषद का सदस्य मुख्यमंत्री होता है, ये बात सही है। मुख्यमंत्री सलाहकार समिति का अध्यक्ष होता है, ये भी बात बिल्कुल सही है। राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष, देखिएगा राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष मुख्यमंत्री नहीं होता। मैंने आपको मानवाधिकार पढ़ाया है और मैंने आपसे कहा कि मानवाधिकार एक अलग से एक क्या है, वैधानिक आयोग है और इसके अध्यक्ष व सदस्यों की जो नियुक्ति की जाती है वो राज्यपाल के द्वारा की जाती है और एक चार सदस्यीय समिति की सिफारिश पर की जाती है। उस समिति का जो सदस्य होता है वो मुख्यमंत्री होता है। लेकिन यहाँ इसने कहा कि भाई राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग का वह अध्यक्ष होता है क्या, तो अध्यक्ष नहीं होता, इसलिए इसका जो सही आंसर होगा वो सी होगा। जबकि अगर डी ऑप्शन की बात करें कि ये अंतर्राज्यीय परिषद का सदस्य होता है तो बिल्कुल अंतर्राज्यीय परिषद का ये सदस्य होता है। तो इस प्रकार इस प्रश्न का जो सही विकल्प होगा वो होगा सी। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न आता है वो प्रश्न आता है प्रश्न संख्या 25, और इसे आप करंट का भी कह सकते हो और पॉलिटी का भी कह सकते हो, दोनों मिक्स है। और इसके अंदर आपसे पूछा गया है कि ऊपर करो थोड़ा सा, यही है, आ, इसमें आपसे पूछा गया है कि भारत के जो मुख्य चुनाव आयुक्त है, भारत के वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है। देखिएगा भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है। हालांकि ये करंट का प्रश्न है, पॉलिटी का भी है, दोनों बात सही है। तो देखिएगा वर्तमान में जो चुनाव आयुक्त है भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त वो राजीव कुमार है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर इसके सदस्यों की बात करें तो अभी इसमें दो सदस्य और है, एक तो आपके है अनूप कुमार पांडे और दूसरे अभी इसके बने हैं गोयल साहब, इसके क्या बने हैं, सदस्य बने हैं। तो सही इसका विकल्प होगा डी, ये आपको ध्यान रखना है। अगर भारतीय निर्वाचन आयोग की बात करें या केंद्रीय निर्वाचन आयोग की बात करें तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो 25 जनवरी 1950 को हुई थी और प्रतिवर्ष 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। तो ये केंद्रीय निर्वाचन आयोग है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न आता है वो प्रश्न आता है प्रश्न संख्या सैंतीस, और ये मैंने आपको करंट में जो मैराथन क्लास हुई थी उसके अंदर मैंने आपको कराया भी था कि लक्ष्य सेन का संबंध किस खेल से है, लेकिन यहाँ पर इनके साथ साथ एक खिलाड़ी का नाम और पूछ लिया। तो अगर आपको लक्ष्य सेन का पता है तो आप इसको वैसे ही सही कर सकते हो कि लक्ष्य सेन एवं किदाम्बी श्रीकांत निम्नलिखित में से किस किस खेल से संबंधित है। आपको मैंने बताया था कि ये बैडमिंटन से संबंधित है और उत्तराखंड के खिलाड़ी है। लक्ष्य सेन की मैंने आपसे बात की थी, तो अगर आपको लक्ष्य सेन इसका आंसर पता है तो इजीली आप इसका आंसर दे सकते हो। इसका सही आंसर होगा बी यानी बैडमिंटन। इसके बाद अगला जो प्रश्न आता है वो आता है 41, और ये यहाँ पर है 41 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर पूछा गया है कि राज्यों के निर्वाचन आयोग विधानसभा सदस्यों की अयोग्यता संबंध में अपना परामर्श किसे देते हैं। देखिएगा आपने एक आर्टिकल पढ़ा होगा, आर्टिकल वन टू वन नाइनटी टू और एक वन नाइनटी थ्री और एक वन नाइनटी फोर, वहां पर इनके बारे में ये सारी बातें बताई गई है। तो जो अपना राज्य निर्वाचन आयोग है ये अपना परामर्श किसको देता है, राज्यपाल को देता है। तो इसका सही जो विकल्प होगा वो आपके होगा राज्यपाल, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है आपके प्रश्न संख्या 42, इसके ऊपर नीचे वाला ही है और ये भी आपके पॉलिटी से संबंधित है। देखिएगा यहाँ अधीनस्थ बोर्ड ने आउट ऑफ सिलेबस बहुत सारे प्रश्न पूछे। देखिए, लोकायुक्त तो आपके टॉपिक में नहीं था, फिर भी उसने लोकायुक्त का प्रश्न पूछा। सर्वोच्च न्यायालय आपके टॉपिक में है ही नहीं, फिर भी उसने सर्वोच्च न्यायालय का प्रश्न पूछा है। तो ऐसी गलतियां यानी अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा की गई है जो गलत है। अगर आपने अगर मान लीजिए सिलेबस जारी किया है तो आपको सिलेबस के अनुसार ही बच्चों को प्रश्न यानी सिलेबस के अनुसार ही आपको यहाँ पर यानी प्रश्न देने चाहिए, लेकिन आपने गलती की, आपने लोकायुक्त का आपका टॉपिक नहीं था, आपने हर पारी में लोकायुक्त से संबंधित प्रश्न पूछा। हालांकि मैंने कल बच्चों से कहा भी था कि भाई अब दोनों पारियों में लोकायुक्त से संबंधित प्रश्न आया तो कल भी आएगा, तो आप लोकायुक्त पढ़ के जाना। कई उसमें से पढ़ के गए भी होंगे और कई नहीं पढ़ के गए होंगे, लेकिन ये गलती अधीनस्थ बोर्ड की है कि उसको आउट ऑफ सिलेबस प्रश्न नहीं देने चाहिए। अब सर्वोच्च न्यायालय जब इन्होंने टॉपिक में दिया ही नहीं तो फिर आपने सर्वोच्च न्यायालय का प्रश्न यहां पर क्यों पूछा? तो ऐसी गलतियां यहां पर अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा की गई है और इनको प्रश्नों को डिलीट करना चाहिए। अगर उन्होंने गलती की है तो ये जरूरी भी है। देखिएगा, ये सर्वोच्च न्यायालय का प्रश्न है और इसमें उसने पूछा कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय अधिकार क्षेत्र में प्रत्यक्षता संबंधित है। देखिएगा, जो सर्वोच्च न्यायालय है उसको आर्टिकल 132 यानी 132 के माध्यम से उसकी अपीलीय क्षेत्र अधिकारिता का उल्लेख किया है और इसके अंदर यह कहा गया है कि दीवानी, आपराधिक एवं संवैधानिक मुकदमों की अपील यहां पर की जाती है। तो आर्टिकल इसका जो सही आंसर होगा वो डी होगा, क्योंकि आर्टिकल 132 के अंदर सर्वोच्च न्यायालय को इसकी अपीली अधिकारिता का इसके अंदर प्रावधान किया गया है, इसका उल्लेख किया गया है, तो सही आंसर इसका डी होगा। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न आता है वो प्रश्न आता है आपका 44, आपका 44 प्रश्न आता है और 44 नंबर का प्रश्न है और ये राज्यपाल से संबंधित है और ये बहुत ही अच्छा प्रश्न, थोड़ा सा ऊपर करिए। और इसमें पूछा गया कि भाई निम्न में से कौन सा कथन राजस्थान के राज्यपाल से संबंध में असत्य है, यानी आपको असत्य बताना है कि कौन सा कथन राज्यपाल से संबंधित असत्य है। पहला, राज्यपाल सचिवालय का प्रमुख हो, प्रमुख राज्यपाल का सचिव होता है, गलत बात है। मैंने आपको कई बार बताया है कि सचिवालय का जो प्रमुख होता है वो आपका मुख्य सचिव होता है, तो ये तो आपका यही गलत हो गया। और ये राज्यपाल का सचिव नहीं होता जो राजस्थान प्रशासनिक सेवा का अधिकारी होता है, तो ये गलत है। मुख्य सचिव अलग होता है, राज्यपाल का सचिव अलग होता है। दूसरी बात, राज्यपाल की स्वविवेकीय शक्तियों से लिए गए निर्णयों को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती, ये बात बिल्कुल सही है कि भाई इसको यानी चुनौती नहीं दी जा सकती। दूसरी बात, राज्यपाल को मृत्युदंड के दंडादेश के विरुद्ध क्षमादान की शक्ति प्राप्त नहीं है। मैंने आपसे कई बार कहा कि जो आर्टिकल 161 है उस आर्टिकल 161 में पांच प्रकार की राज्यपाल को क्षमादान शक्तियां प्रदान की गई है, जिसमें से जो अंतिम पांचवी है क्षमा, उसके अंदर यह कहा गया कि भाई आप मृत्युदंड को छोड़कर बाकी किसी भी सजा को आप पूर्णतः माफ कर सकते हो। तो यहां पर मृत्युदंड के विरुद्ध क्षमादान की शक्ति राज्यपाल को नहीं है, कथन सही है। राज्यपाल को प्रशासनिक सहायता करने के लिए एक राज्यपाल सचिवालय कार्यरत है, तो राज्यपाल सचिवालय कार्यरत होता है। अब देखिए यहां पर अगर आप ऑप्शन ए और डी को अगर आप देखोगे तो ऑप्शन डी और दोनों में कंफ्यूज है, लेकिन अगर आप इनमें से सही में जाओगे तो सही इसका आंसर ए होगा, क्योंकि ए इसलिए होगा कि राज्यपाल का सचिव राज्यपाल सचिवालय का प्रमुख होता है, ये बात सही है। तो अगर ये बात सही है तो फिर ये बात भी सही है कि राज्यपाल का सचिवालय होता है। तो अब इनमें से आप कौन सा आंसर दोगे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो देखिएगा, सही आंसर इसका होगा बी होगा, और बी इसलिए आंसर इसका सही होगा कि राज्यपाल की जो स्वविवेकीय शक्तियां हैं इनके निर्णय को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती, ये बात दी जा सकती है। अगर मान लीजिए कोई ऐसा मामला आ जाता है कि राज्यपाल अपनी मनमानी करता है अपनी स्वविवेकी शक्तियों के मामले में, तो कई ऐसे मामले हुए हैं जिनमें राज्यपाल के निर्णय को उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय के अंदर चुनौती दी गई है। जब राज्यपाल केंद्र सरकार के यानी केंद्र सरकार के यानी उनकी केंद्र सरकार के मानते हुए राज्य के अंदर कई बार ऐसी घटनाएं होती है कि आपने देखा होगा कि जिस दल का बहुमत है उस दल के की सरकार नहीं बनाता है, किसी अन्य दल को बुला लेता है, तो ऐसी कंडीशन में वो दल यानी उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय में चला जाता है। तो इसका जो सही विकल्प होगा वो आपके बी होगा। कौन सा होगा? बी होगा, क्योंकि पहला और डी दोनों सही है, तो सही विकल्प इसका कौन सा जाएगा? बी जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है। अगला जो आंसर होगा वो होगा आपका सैंतालीस। अगला आंसर आपका सैंतालीस। और देखिएगा इसमें ये करंट का प्रश्न है, किस बजट वर्ष में राजस्थान के मुख्यमंत्री ने राज्य स्तरीय पंचायत अवार्ड योजना प्रारंभ की? अगर देखिएगा राज्य स्तरीय पंचायत अवार्ड योजना की बात करें तो ये वसुंधरा राजे के समय ये यानी ये योजना प्रारंभ हुई थी और ये पंद्रह सोलह के बजट में पहली बार इस योजना को शुरू किया गया। इसके तहत यानी जो सर्वश्रेष्ठ जो पंचायत है उस पंचायत को यहाँ पर सम्मानित किया गया। तो ये पंद्रह सोलह के जो बजट में इस योजना का शुभारंभ किया गया, तो सही इसका आंसर ए होगा। इसके बाद अगला जो प्रश्न आता है वो प्रश्न संख्या आपका आता है 57, और प्रश्न संख्या 57 की बात करें तो ये बहुत इजी प्रश्न है और ये तो आपने शायद सबने सही भी किया होगा, किसी ने गलत भी नहीं किया होगा। 57 कि इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना के अंतर्गत शहरी बेरोजगारों को कितने दिन के रोजगार की गारंटी दी जाती है? कल ही आपको मैंने बताया था भाई इसमें 100 दिन की क्या दी जाती है, गारंटी दी जाती है, और 100 दिन का इनको काम दिया गया है। तो सही इसका आंसर यानी ए होगा। ये आपको ध्यान रखना है। 9 सितंबर 2022 को इस योजना का शुभारंभ किया गया था मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के द्वारा मनरेगा की तर्ज पर। तो ये आंसर इसका सही होगा। अगला है प्रश्न है पैंसठ नंबर, और ये पूछा गया पैंसठ करंट का प्रश्न है और हाल ही में चर्चा में था।
और इसके अंदर पूछा गया कि भाई जो मिशन बुनियाद है इसका संबंध किससे है? तो देखिए मिशन बुनियाद का संबंध शिक्षा से है, यानी जो हमारी डिजिटल शिक्षा है उस शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए इस मिशन की शुरुआत राजस्थान सरकार के द्वारा की गई। तो सही इसका आंसर होगा डिजिटल लर्निंग या डिजिटल साक्षरता या डिजिटल शिक्षा, एक ही बात है। तो इसका सही जो आंसर होगा वो डी होगा, ये आपको याद रखना है। अगला जो प्रश्न है आपके वो है प्रश्न संख्या छियासठ। अगर प्रश्न संख्या छियासठ की बात करें तो देखिएगा प्रश्न संख्या जो आपकी छियासठ है इसके अंदर अगर हम बात करें तो प्रश्न संख्या ये आपका छियासठ रहा और यहां पर आपसे पूछा गया है कि डीआरडीओ का जो अध्यक्ष है, डीआरडीओ का जो अध्यक्ष है वो डीआरडीओ के जो अध्यक्ष है वो वर्तमान में कौन है? देखिएगा वर्तमान में जो डीआरडीओ के अध्यक्ष बने हैं वो बने हैं समीर बी कामत और ये सतीश रेड्डी के स्थान पर ये बने हैं हाल ही में, ये आपको ध्यान रखना है। डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। इसका जो आदर्श वाक्य है वो है बलस्य मूलम विज्ञानम। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली के अंदर, ये आपको ध्यान रखना है। अगला जो आपका प्रश्न है वो है प्रश्न संख्या 83 यानी तिरासी, और ये आपका जो प्रश्न है वो करंट से संबंधित है और ये तो आपने कई बार मैराथन क्लास के अंदर भी किया है कि जो राजीव गांधी ओलंपिक खेलों का जो उद्घाटन राजस्थान के मुख्यमंत्री द्वारा कहां से किया गया? बहुत इजी आंसर है, जोधपुर का एक पाल गांव है, इस पाल गांव से यानी इनका राजीव गांधी यानी ओलंपिक खेलों का उद्घाटन किया। क्या राजीव गांधी ओलंपिक खेलों का उद्घाटन किया था, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न आता है वो प्रश्न आता है आपका कौन सा, चौरासी नंबर। प्रश्न आता है आपका चौरासी नंबर, तो आप चौरासी निकालिए और चौरासी की अगर हम बात करें तो ये रहा आपका चौरासी और इसमें आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसने 8 अक्टूबर 2022 को कुआलालंपुर में आयोजित विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप में अपना 25वां खिताब जीता? तो देखिए 25वां खिताब जीता था ये पंकज अडवाणी ने, ये इसका ए विकल्प इसका सही आंसर होगा, तो यानी पंकज अडवाणी, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पिचासी, किस बैंक ने किस बैंक ने किस बैंक ने किस बैंक के द्वारा भारत की प्रथम इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जारी की गई? तो ये अभी एक प्राइवेट बैंक है, आपने नाम सुना होगा एचडीएफसी का, इसके द्वारा यानी ये आपकी प्रथम इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी चालू की गई थी, तो इसका सही विकल्प होगा आपके डी। इसके बाद प्रश्न संख्या 94 और प्रश्न संख्या 94 की अगर हम बात करें तो ये आपके यानी अजमेर राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो जब अजमेर एक यूनियन टेरिटरी था, एक केंद्र शासित राज्य था, तो यहाँ पर 30 यहाँ पर धारा सभा हुआ करती थी जिसमें 30 सदस्य हुआ कर सकते, और इसके जो प्रथम जो मुख्यमंत्री बने थे वो हरिबाबू उपाध्याय बने थे। तो सही इसका आंसर ए होगा। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न आता है, प्रश्न आता है 103, और ये राजस्थान का है। और जैसा कि मैंने कहा, देखिए फिर वही लोकायुक्त वाली बात आ गई, ये आउट ऑफ सिलेबस है, लेकिन इन्होंने तीनों पारियों में लोकायुक्त का प्रश्न जरूर दिया है, तो शाम वाली पारी में भी देगा। राजस्थान में राज्यपाल लोकायुक्त की नियुक्ति करने के लिए निम्न में किसके साथ परामर्श करता है? तो देखिए लोकायुक्त की नियुक्ति के समय जो आपका राज्यपाल है वो तीन लोगों से परामर्श करता है। एक तो मुख्यमंत्री से करता है, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से करता है, और विधानसभा में प्रतिपक्ष के नेता से करता है। तो सही विकल्प इसका क्या हो गया? सी हो गया। ये आपको ध्यान रखना है। अगला है प्रश्न संख्या 106। अगर देखिए प्रश्न संख्या 106 की अगर हम बात करें तो प्रश्न संख्या 106 के अंदर इसने पूछा गया है कि भाई राजस्थान के प्रथम वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन था? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। राजस्थान में प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो राजस्थान में प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष थे वो थे आपके कृष्ण कुमार गोयल, के के गोयल। उन्नीस सौ पचानवे से लेकर यानी 2000 तक इनका कार्यकाल रहा था, 5 साल का। तो ये आपको ध्यान रखना है, कृष्ण कुमार गोयल यानी ये पहले वित्त आयोग के क्या थे? अध्यक्ष थे। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न है वो है 112, और प्रश्न संख्या 112 की अगर हम बात करें तो प्रश्न संख्या 112 के अंदर ये आपका करंट का प्रश्न है, और इसके अंदर इसने पूछा कि भाई करंट का प्रश्न है, इसके अंदर इसने पूछा है कि जो इंदिरा रसोई है योजना के अंतर्गत प्रति प्लेट दोपहर में का जो भोजन उपलब्ध करवाया जाता है। देखिएगा, मैंने आपसे अभी जब आपकी मैराथन क्लास ली थी तो मैंने आपसे कहा था कि भाई ये जो थाली पहले 20 रुपए की आती थी और इस 20 रुपए में से 12 रुपए तो सरकार देती थी अनुदान के रूप में और 8 रुपए खाना खाने वाले से लिए जाते थे। अब इसको बढ़ाकर कर दिया 25 रुपए। अब यहां पर 17 रुपए सरकार अनुदान देती है और आठ आठ रुपए खाने वाले से लिया जाता है। अब यहां पर पूछा गया कि दोपहर में भोजन उपलब्ध कराया जाता है तो आप जाओगे तो आपसे कितना पैसा लिया जाएगा? 8 रुपए लिया जाएगा। तो आप तो यहां पर सही आंसर क्या होगा? 8। हाँ, अगर आपसे पूछता कि भाई सरकार के द्वारा कितना अनुदान दिया जाता है तब आप आंसर क्या दोगे? 17। ये ध्यान रखना, करंट का प्रश्न है, अभी चेंजेज हुआ है तो दोनों का याद रखना। अगर सरकार का अनुदान पूछे तो 17 रुपए और अगर कंज्यूमर से, उपभोक्ता से मांगे तो 8 रुपए। तो सही इसका आंसर क्या होगा? बी होगा, यानी 8 इसका आंसर सही होगा। इसके बाद प्रश्न संख्या 114, प्रश्न संख्या 114।
और ये रहा, ये करंट का प्रश्न है आपके सामने और प्रश्न संख्या 114। अब देखिएगा प्रश्न संख्या 114 की अगर हम बात करें तो इन्होंने यहां पर पूछा है कि भाई जो एलेस वालियात्सी को नोबेल शांति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया वो किस देश से संबंधित है? तो ये आपके बेलारूस से संबंधित है। कहां से? बेलारूस से संबंधित है। सही आंसर इसका जो होगा वो आपके ए होगा। इसके बाद अगला इसने प्रश्न पूछा है 115, राष्ट्रीय ग्रामीण योजना गारंटी स्कीम का नाम बदलकर महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण योजना स्कीम कब किया गया? यानी पहले इसका नाम था नरेगा और ये प्रारंभ हुई थी 2006 में और इसका 2009 में इसका नाम बदलकर क्या कर दिया, मनरेगा कर दिया। तो सही इसका विकल्प होगा 2 अक्टूबर 2009, इसका सही आंसर होगा, ये आपको याद रखना है। इसके बाद आ, अगले प्रश्नों पर जाए तो अगला जो इसका प्रश्न होगा वो आपके देखिएगा, अगला जो प्रश्न है वो है आपके ये रहा 116। और अगला प्रश्न ये है कि भाई जो संघाई शंघाई सहयोग संगठन के शिखर सम्मेलन की मेजबानी 15-16 सितंबर 2022 को किस देश ने की? तो ये जो मेजबानी की थी ये उज्बेकिस्तान ने की थी। हो सकता है अगले पेपर में आपसे ये पूछ ले कि 2023 में इसकी मेजबानी कौन करेगा, तो 2023 में जो मेजबानी करेगा वो भारत करेगा, आप ये याद रखना। 22 में तो की है उज्बेकिस्तान ने और 23 में कौन करेगा, भारत करेगा। तो आपको ध्यान रखना है शंघाई सहयोग संगठन के बारे में ये करेगा आपके उज्बेकिस्तान ने 2022 में, 2023 में भारत करेगा। तो सही इसका जो आंसर होगा वो सी होगा, ये आपको याद रखना है। अगला जो आपका प्रश्न है वो आपका प्रश्न ये आ गया प्रश्न संख्या 132, और ये आपके प्रश्न संख्या 132 है। और मैंने आपको एक करंट के अंदर जो आपकी क्लास ली थी परसों मैराथन, उसके अंदर मैंने आपको करवाया भी था कि भाई राजस्थान सरकार द्वारा घोषित Rajiv Gandhi scholarship for academic excellence scheme 2012 की विशेषता क्या है, यानी स्कीम क्यों जारी की गई। तो मैंने आपको बताया था कि भाई राजस्थान के विद्यार्थी है उनको उच्च शिक्षा के लिए विदेशी विद्यालयों में पढ़ने के लिए यानी वित्तीय सहायता प्रदान करना, स्कॉलरशिप प्रदान करना, छात्रवृत्ति प्रदान करने के उद्देश्य से ये स्कीम जारी की है। और प्रतिवर्ष 200 बच्चों का टारगेट रखा है कि भाई 200 बच्चों को हम कहाँ भेजेंगे, विदेश में पढ़ने के लिए भेजेंगे। तो सही इसका आंसर ए होगा, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न 134 और प्रश्न संख्या 134 निकालिएगा। और ये आपसे, हाँ ये अभी ये करंट का प्रश्न है, बहुत ही अच्छा प्रश्न था। स्नो टाइगर, कि स्नो टाइगर नाम से जाने जाने वाले 1977 में कंचनजंगा को फतेह करने वाले प्रथम भारतीय, या आप कह सकते हो प्रथम यानी पूरे विश्व में पहले भारतीय जिनका हाल ही में निधन हो गया, उनकी मृत्यु हो गई, उनका नाम क्या है? तो ये कर्नल प्रेमचंद थे, ये आपको ध्यान रखना है। दुनिया में पहले व्यक्ति थे जिन्होंने कंचनजंगा को क्या किया, फतेह किया, तो इनका हाल ही में निधन हुआ। तो इसका सही आंसर होगा आपके यानी डी। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न आता है वो आता है 136 और प्रश्न ये पॉलिटी का प्रश्न है और मैंने आपको करंट में भी कराया था और पॉलिटी में भी कराया था कि जस्टिस पंकज मिथल राजस्थान उच्च न्यायालय के कौन से नंबर के मुख्य न्यायाधीश है, तो ये आपके 40वें नंबर के मुख्य न्यायाधीश है, ये आपको ध्यान रखना है, यानी 40वें नंबर के ये मुख्य न्यायाधीश है। अगला एक सौ सैंतीस, विजय हजारे ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो विजय हजारे ट्रॉफी आप सभी जानते हो कि इसका संबंध किससे है, क्रिकेट से। तो सही इसका आंसर क्या होगा, यानी सी होगा। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न आता है वो आपका आपका आता है, यानी ये आपका 145वां नंबर प्रश्न है। और 145वां जो प्रश्न है वो है कि भारत के बास्केटबॉल दिग्गज एवं अर्जुन पुरस्कार विजेता कौन है जिनका 15 नवंबर 2022 को देहांत हो गया? तो ये है आपके गुलाब अब्बास मुंतशिर। क्या नाम है? गुलाम अब्बास मुंतशिर। इनका हाल ही में क्या हुआ, 15 नवंबर को निधन हो गया। तो सही इसका विकल्प डी होगा। और अंतिम जो आपका प्रश्न है एक सौ सैंतालीस, ये पॉलिटी का प्रश्न है और इसके अंदर पूछा गया कि भाई राज्यपाल की जो शपथ है उसका प्रारूप कौन से अनुच्छेद में उल्लेखित है? तो ये सारे आप जानते ही हो कौन सा है, एक सौ उनसठ। सही आंसर क्या होगा, एक सौ उनसठ, यानी सी इसका विकल्प होगा। तो ये आपके पॉलिटी से कंप्लीट हुए। अब आपके जो प्रश्न है वो आपके है हिंदी के जो प्रश्न है, हिंदी के किसके, कंप्यूटर के सर करेंगे ना, तो मैं ही कराऊंगा, कहाँ है, हाँ? एक मिनट देखिएगा। हाँ जी, अगला आपका कंप्यूटर वाले प्रश्न है और कंप्यूटर वाले प्रश्न में आपका प्रश्न संख्या उन्नीस, पहला प्रश्न आपका प्रश्न संख्या उन्नीस है। और प्रश्न संख्या उन्नीस का भी अगर हम बात करें तो प्रश्न संख्या उन्नीस में है where are file move in Windows after deletion, यानी आपसे यहां पूछा गया कि भाई डिलीट होने के बाद विंडोज में फाइल कहां जाती है। अरे ये तो बहुत इजी प्रश्न है, कहां जाती है, रिसाइकिल बिन में जाती है। ये तो आप करते ही हैं, रिसाइकिल बिन के अंदर जाती है। तो प्रश्न संख्या अट्ठारह उन्नीस, प्रश्न संख्या उन्नीस, तो ये तो आपने किया ही होगा, किसी का शायद गलत हो ही नहीं सकता, ये तो सबका सही होगा, यानी रिसाइकिल बिन में जाती है। अगला जो आपका प्रश्न है वो है कंप्यूटर का प्रश्न संख्या इकतीस, प्रश्न संख्या इकतीस, और इसमें पूछा गया कि एमएस वर्ड में जब पेज मार्जिन अल्टर किए जाते हैं या जब टेक्स्ट करंट लाइन पर फिट नहीं होता तब कौन सा फीचर टेक्स्ट को स्वतः ही नेक्स्ट लाइन पर मूव कर देता है? तो ये आपका वर्ड रैप होता है। क्या होता है? वर्ड रैप होता है। तो इसका सही विकल्प आपका क्या होगा, डी होगा। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न है वो है आपका प्रश्न संख्या 45, प्रश्न संख्या 45, और प्रश्न संख्या 45 की अगर हम बात करें तो प्रश्न संख्या 45 के अंदर कहा गया है कि विंडोज में विंडोज में स्थायी रूप से किसी फाइल को हटाने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का या की का प्रयोग किया जाता है? तो ये सभी को पता है, शिफ्ट प्लस डिलीट का प्रयोग किया जाता है, तो सही विकल्प इसका डी होगा। इसके बाद अगला छियालीसवां नंबर का प्रश्न है, किसी कॉलम के आइटम्स को कुछ अनुक्रम या क्रम या सीक्वेंस या ऑर्डर में व्यवस्थित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसको हम कहते हैं क्या? सॉर्टिंग। क्या कहते हैं? सॉर्टिंग कहते हैं। ये आपको ध्यान रखना है, बी इसका सही विकल्प होगा। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न आता है वो प्रश्न आता है आपका 58, और प्रश्न संख्या 58 में आपसे पूछा गया है कि डीबीएमएस में जो डेटा के कंटेंट व स्थान की पहचान किसकी की जाती है, यानी किससे, यानी वाई आ रहा है, वाई आईडी किसके द्वारा की जाती है? तो देखिएगा इसके अंदर जो की जाती है वो मेटा डाटा, यानी डीबीएमएस में डेटा के कंटेंट व स्थान की पहचान जो की जाती है वो मेटा डाटा के द्वारा की जाती है, तो सही इसका विकल्प बी होगा। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न है और कंप्यूटर का अगला जो आपका प्रश्न है वो है प्रश्न संख्या 82, और इसके अंदर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा डिवाइस इनपुट व आउटपुट दोनों के कार्य कर सकता है। अब इनपुट और आउटपुट दोनों में देखिए कीबोर्ड तो आउटपुट का कर ही नहीं सकता, माउस नहीं कर सकता, ट्रैक बॉल नहीं कर सकती, तो बचा कौन सा? संचार डिवाइस या कम्युनिकेशन डिवाइस आप कह सकते हो, तो सही इसका विकल्प क्या होगा? ए होगा। इसके बाद अगला आपका प्रश्न आता है कंप्यूटर के अंदर, यानी 93, और इस 93 प्रश्न के अंदर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी सुविधा आपको अपनी वर्कशीट में डेटा को कम करने की अनुमति देती है, यानी डेटा को कम करने की अनुमति कौन सी सुविधा देती है, तो इसे हम फिल्टर्स कहते हैं। क्या कहते हैं? फिल्टर्स कहते हैं। तो सही विकल्प इसका सी होगा, यानी फिल्टर्स इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न है वो है 98, और इसमें हेक्साडेसिमल पूछा है, तो हेक्साडेसिमल में आप सभी जानते हो कि 16 का होता है, आधार मान कितने का होता है? 16 का, तो सही विकल्प इसका कितना होगा? बाइनरी का 2 होता है, ऑक्टल का 8 होता है, तो हेक्साडेसिमल का कितना होता है? 16। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न है वो है 102, और ये भी आपका रैम रोम से संबंधित है। तो 102 में आपसे पूछा है कि भाई बायोस निम्न में से किसका हिस्सा होता है, तो बायोस होता कहाँ है? रोम पर होता है, यानी रीड ओनली मेमोरी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? यानी आपके बी इसका सही आंसर होगा, तो ये आपके बी आंसर हो गया। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न है कंप्यूटर का, और कंप्यूटर का अगला आपका प्रश्न आता है फिर प्रश्न संख्या 135, प्रश्न संख्या 135, प्रश्न संख्या 135, और ये कंप्यूटर का अंतिम प्रश्न है। और इनमें से आपसे पूछा गया निम्न में से कौन सा डेटा टाइप एमएस एक्सेल में नहीं है। तो एमएस एक्सेल में अगर आपसे पूछे तो करेंसी है, नंबर है, डेट और टाइम है, लेवल नहीं होता। एमएस एक्सेल में क्या नहीं होता भाई? लेवल नहीं होता। तो इसका आंसर क्या होगा? बी होगा। तो ये आपके कंप्यूटर, पॉलिटी और करंट के प्रश्न आपके कंप्लीट हुए। अब ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, राजस्थान हिस्ट्री और हिंदी, इनके लिए रावत सर आपसे चर्चा करेंगे। तो शुक्रिया।
नमस्कार दोस्तों, दिए होंगे सभी पेपर अच्छा हुआ होगा। चलो अपन देखते हैं geography, India geography, Rajasthan economics और राजस्थान इतिहास व कला संस्कृति के क्वेश्चनों के ऊपर बातें करते हैं। ठीक है, तो खोलिए पेपर। सबसे पहले अपन बात करते हैं ज्योग्राफी का। दो नंबर क्वेश्चन है, राजस्थान ज्योग्राफी से पूछा गया है। दो नंबर क्वेश्चन है, राजस्थान ज्योग्राफी से पूछा गया है कि राजस्थान राज्य का कितना भाग मरुस्थलीय क्षेत्र है। देखिए राजस्थान राज्य का कितना भाग मरुस्थलीय क्षेत्र है, तो ध्यान दीजिए कि अपन लोगों ने पढ़ा है कि राजस्थान का इकसठ पॉइंट ग्यारह प्रतिशत भाग क्या है, मरुस्थल है। अब इसके अंदर ऑप्शन देखें तो एक तो दे रखा है दो तिहाई, दो तिहाई का मतलब कितना होता है, लगभग छियासठ प्रतिशत। एक दे रखा है एक तिहाई, एक तिहाई का मतलब कितना होता है, तैतीस प्रतिशत। एक अपना दे रखा है एक चौथाई यानी पच्चीस प्रतिशत, छियासठ प्रतिशत, और एक दे रखा है एक तिहाई तैतीस प्रतिशत, और एक दे रखा है आधा पचास प्रतिशत। तो आप सभी को पता है कि राजस्थान का राज्य का कितना भाग मरुस्थलीय है, तो इकसठ पॉइंट ग्यारह प्रतिशत। तो यानी यहाँ पर इसके लगभग कौन सा आता है, तो ए ऑप्शन बनता है। कौन सा बनता है, ए, यानी लगभग दो तिहाई राजस्थान का जो क्षेत्रफल है वो किससे संबंधित है, मरुस्थल। तो देखिए दोस्तों, दो क्वेश्चन पिछले पेपरों के अंदर, कल भी हम बात करें तो वहां पर एक ढांड का पूछा गया कि जो रन होते हैं उनको स्थानीय भाषा में ढांड कहा जाता है। एक अगर बात करें तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे मरुस्थल का क्वेश्चन आपसे पूछा गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है पांच नंबर, और पांच नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अरुण जल विद्युत परियोजना भारत एवं के सहयोग से का परिणाम है। जो अरुण जल विद्युत परियोजना है ये लगाई जा रही है वर्तमान में, अभी इसका काम पूरा नहीं हुआ है। जो ये प्रोजेक्ट है ये भारत और नेपाल का है। ठीक है, एक आपको लोगों को ध्यान में रखना है कि इसके अंतर्गत 900 मेगावाट जल विद्युत उत्पादन होगा। ये कैसी परियोजना है, तो ये जल विद्युत की परियोजना है और ये अरुण नदी के ऊपर ही नेपाल के अंदर लगाई जा रही है। और ये आप लोगों को ध्यान में रखना है, इसका राइट आंसर क्या होगा, नेपाल होगा। क्या होगा, नेपाल। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है अपना तेरह नंबर।
और तेरह नंबर है थॉर्नवेट के वर्गीकरण के अनुसार पूछा गया आपसे, थॉर्नवेट का जलवायु वर्गीकरण आपके सामने यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है और थॉर्नवेट का जलवायु वर्गीकरण आपसे पूछा है। तो देखिए थॉर्नवेट के वर्गीकरण की अगर बात करें तो अपन ने पढ़ा होगा राजस्थान ज्योग्राफी के अंदर कि इस प्रकार जो थॉर्नवेट का जलवायु वर्गीकरण है उस वर्गीकरण की अगर बात करें तो इधर वाला भाग ईएडी है, इधर वाला भाग डीबीडब्ल्यू है, बीच में अगर बात करें तो डीएडब्ल्यू है और इधर अगर बात करें तो कौन सा है, एडब्ल्यू है। तो इसने पूछा है कि थॉर्नवेट वर्गीकरण के अनुसार निम्न में से कौन सा जैसलमेर की जलवायु को प्रस्तुत करता है। ठीक है, अब की बार इस पेपर में जलवायु की भरमार है, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अगर बात की जाए तो खोपेन सॉरी थोर्नावेट का जो जैसलमेर जिला आता है वो किसके अंतर्गत आता है, तो ईएडी में आता है। किसमें आता है, ईएडी में। अगर अगले पेपर में पूछ सकता है कि थोर्नवेट का सबसे बड़ा जलवायु प्रदेश कौन सा है, तो फिर हमारे को बताना है एडब्ल्यू। कौन सा बताना है, डीएडब्ल्यू। ये थोर्नवेट का क्या है, सबसे बड़ा जलवायु प्रदेश है। तो यहाँ पर अगर बात की जाए तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाता है, तो यहाँ पर डी हो जाता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट अगला हमारा क्वेश्चन पूछा गया है सत्रह नंबर क्वेश्चन। और सत्रह नंबर क्वेश्चन हमारा अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा से संबंधित है, राजस्थान के सामान्य परिचय का एक क्वेश्चन है। देखिए इसके अंदर अगर हम लोग बात करें यहाँ पे तो क्वेश्चन क्या पूछा गया कि राज्य के, यहाँ पर क्वेश्चन हमारा पूछा गया है कि राज्य के कौन से जिले अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर दक्षिण से उत्तर की ओर स्थित हैं। तो यानी अगर हम लोग बात करें तो इस प्रकार जो हमारे राजस्थान की जो ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है, इस सीमा रेखा के ऊपर दक्षिण से उत्तर की ओर क्रम पूछा है। तो देखो यहाँ पर तो कौन सा है, बाड़मेर, फिर यहाँ पर है जैसलमेर, बहुत इजी क्वेश्चन है। यहाँ पर अगर बात करें तो कौन सा है, बीकानेर, और बीकानेर के उत्तर में अगर बात करें तो कौन सा है, श्री गंगानगर। तो इस प्रकार अगर बात करें बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर और श्री गंगानगर, बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर एवं श्री गंगानगर, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए। क्या हो जाएगा, ए। अगला जो हमारा क्वेश्चन पूछा गया है वो हमारा क्वेश्चन यहाँ पर आया है सत्रह नंबर क्वेश्चन, तो हो जाता है सत्रह के बाद अगर हम लोग बात करें तो बीस नंबर क्वेश्चन, ये कला संस्कृति का क्वेश्चन हमारा यहाँ पर पूछा गया है। और इसकी अगर बात करें बीस नंबर क्वेश्चन की, तो जो बीस नंबर क्वेश्चन है ये क्वेश्चन कह रहा है कि वागड़ी बोली राजस्थान के किस क्षेत्र में बोली जाती है। अब देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन में थोड़ा सा अधीनस्थ बोर्ड ने घुमाया है कि वागड़ी बोली की अगर बात करें तो ये ज्योग्राफी में भी पढ़ते हैं हम लोग, और ज्योग्राफी के साथ अगर हम लोग बात करें तो ये वाले हम किसके अंदर पढ़ते हैं, कला संस्कृति के अंदर, बोली के अंदर भी पढ़ते हैं। तो देखिए वागड़ी बोली जाती है बांसवाड़ा, और बांसवाड़ा के साथ अगर बात की जाए तो एक बोली जाती है डूंगरपुर में। ठीक है, तो प्रॉपर अगर हम लोग बात करें तो इस प्रकार अगर राजस्थान का एक मानचित्र देखें तो इस वाले भाग के अंदर अगर अपन देखें तो यहाँ पर ये भाग आता है और ये भाग कौन सा बनता है? दक्षिण बनता है। कौन सा बनता है? दक्षिण। लेकिन ये कह रहा है क्वेश्चन के अंदर कि दक्षिण पश्चिम में, उत्तर पश्चिम में, उत्तर पूर्व में और दक्षिण पूर्व में, ठीक है। तो यानी क्या दक्षिण पश्चिम में बोली जाती है, उत्तर पश्चिम में बोली जाती है, उत्तर पूर्व में बोली जाती है, दक्षिण पूर्व में बोली जाती है। तो इसके अंदर अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो कुछ भाग यहाँ पर मालवा के क्षेत्र का शामिल किया जाता है, ठीक है। और मालवा के क्षेत्र का भाग शामिल करने के कारण शायद इसका आंसर अधीनस्थ बोर्ड क्या माने, डी आंसर माने। कौन सा माने? डी आंसर माने। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये इतिहास की कला संस्कृति का क्वेश्चन है, बाईस नंबर। सर ने बताया इतिहास को, उसके अकॉर्डिंग मैं आंसर बता रहा हूं आपको। तो अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है बाईस नंबर, और बाईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है हमारा कि भक्ति संत रानाबाई का जन्म कहां पर हुआ था, ठीक है। और बाईस नंबर क्वेश्चन का आंसर बताया हरनावा में। कहां पर हुआ था? हरनावा में। तो राइट आंसर इसका क्या है? डी ऑप्शन है कि संत रानाबाई का जन्म कहां हुआ था, तो वो बताया कि हरनावा में हुआ था, ठीक है। आगे अगर बात करें तो अगला जो हमारा क्वेश्चन यहाँ पर आया, अगला हमारा यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया ट्वेंटी नाइन, उनतीस नंबर क्वेश्चन है। और उनतीस नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें हम यहाँ पे, तो क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि राजस्थान फाउंडेशन की स्थापना कब हुई थी, ठीक है। राजस्थान फाउंडेशन की स्थापना कब हुई थी, तो अगर बात की जाए उनतीस नंबर क्वेश्चन में, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? दो हज़ार एक में। कब हुई थी? दो हज़ार एक में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन थर्टी टू, और ये क्वेश्चन इतिहास से संबंधित, किसान आंदोलन से संबंधित क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है। देखिए थर्टी टू क्या कहता है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे कि निम्न में से शेखावाटी में किस संगठन की स्थापना उन्नीस सौ इक्कीस में असहयोग आंदोलन के प्रभाव में हुई थी। ये क्वेश्चन कह रहा है कि शेखावाटी में किस संगठन की स्थापना उन्नीस सौ इक्कीस में महात्मा गांधी के द्वारा जो असहयोग आंदोलन चलाया गया था उस असहयोग आंदोलन के तहत की गई थी। तो देखिए यहाँ पर अगर बात करें तो चिड़ावा सेवा समिति है, शेखावाटी किसान पंचायत है, शेखावाटी प्रजामंडल है, शेखावाटी सुधार है। तो इसका आंसर सर ने बताया है कि इस क्वेश्चन का आंसर चिड़ावा सेवा समिति। तो राइट आंसर क्या हो गया? ए। अगला हमारा जो क्वेश्चन आया है वो क्वेश्चन आपके सामने पूछा गया थर्टी एट, और थर्टी एट अगर बात करें तो ये भी कला संस्कृति का क्वेश्चन है। तो देखिए थर्टी एट नंबर क्वेश्चन की अगर हम आपके सामने बात करें, कला संस्कृति का क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे कि निम्न दस्तकारों से किसे टेराकोट ऑफ मोलेला के लिए पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कि ये टेराकोट से संबंधित कुछ क्या है, दस्तकार व्यक्ति हैं, तो इनमें से कौन से व्यक्ति को पद्मश्री से सम्मानित किया गया, तो वो हमारा यहाँ पर आंसर है मोहनलाल कुम्हार। कौन सा है? मोहनलाल कुम्हार। अगला जो हमारा क्वेश्चन आया वो चालीस नंबर क्वेश्चन है, और चालीस नंबर क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो इतिहास से संबंधित आप लोगों का क्वेश्चन है, और इस क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया कि झालीबा बावड़ी व मामदेव का कुंड कहां पर या किस दुर्ग के अंदर स्थित है? तो झालीबा बावड़ी और मामदेव के कुंड ये कहां पर है? कुंभलगढ़ में। कहां पर है? कुंभलगढ़ में। अगला जो हमारा क्वेश्चन पूछा गया वो क्वेश्चन आप लोगों के सामने यहां पर पूछा गया पचास नंबर, और पचास नंबर भी राजस्थान के इतिहास से संबंधित क्वेश्चन है। तो देखिए पचास नंबर जो हमारा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि उन्नीस सौ उन्नीस में उन्नीस सौ उन्नीस में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना कहां पर की गई थी? तो ये देखिए, ये क्वेश्चन स्नातक स्तर में भी पूछा गया, यहां पर भी पूछा गया, ऐसे क्वेश्चन बार बार आपके सामने पूछे जा रहे हैं, ठीक है। इन क्वेश्चनों को आप लोगों को जरूर ध्यान में रखना है। तो उन्नीस सौ उन्नीस में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना वर्धा में की गई थी। कहां पर की गई थी? वर्धा में, ठीक है। इसके बाद अगला जो हमारा क्वेश्चन पूछा गया वो बावन क्वेश्चन है, ज्योग्राफी का क्वेश्चन, इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है ये। इस क्वेश्चन को मैंने डिटो आपको क्लास में भी पढ़ाया था, बावन नंबर। और बावन नंबर क्वेश्चन आपके सामने दे रखा है कि राजस्थान राज्य के किस वर्ष में राजस्थान राज्य विद्युत बोर्ड, ठीक है, आर ई एस बी, ठीक है, राजस्थान राज्य विद्युत बोर्ड, राजस्थान राज्य R S E B, Rajasthan state electric board की स्थापना को पांच सरकारी कंपनियों में बांटा गया। देखो जब इसकी स्थापना की गई थी तो वो स्थापना तो की गई थी उन्नीस सौ सत्तावन में। उस समय तीनों काम ये एक ही बोर्ड किया करता था, विद्युत उत्पादन का, विद्युत प्रसारण का और विद्युत वितरण का। ये तीनों काम एक ही बोर्ड किया करता था। दो हज़ार में इस बोर्ड को भंग करके इसे पांच विभाग बनाए गए। एक तो बनाया गया राजस्थान विद्युत उत्पादन निगम जयपुर में, दूसरा बनाया गया राजस्थान विद्युत प्रसारण निगम, ये भी जयपुर में, और तीन बनाए गए वितरण मंडल, ठीक है, जयपुर विद्युत वितरण मंडल, दूसरा बनाया गया अजमेर विद्युत वितरण मंडल और तीसरा बनाया गया जोधपुर विद्युत वितरण मंडल। और गहलोत सरकार के द्वारा दो हज़ार बाईस तेईस के बजट में स्पष्ट रूप से घोषणा की गई कि कृषि कनेक्शनों के लिए अलग से चौथा विद्युत वितरण मंडल अलग से बनाया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बात की जाए तो राइट आंसर क्या हो जाता है? दो हो जाता है, ठीक है। दो हज़ार में इसकी क्या हुई थी? तो वो इसको पांच विभागों में विभाजित किया गया था। इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन था। अगला हमारा जो क्वेश्चन आता है वो साठ नंबर क्वेश्चन है, राजस्थान ज्योग्राफी के भौतिक भाग से पूछा गया, ठीक है। और जो साठ नंबर क्वेश्चन राजस्थान के भौतिक भाग से पूछा गया, वो क्वेश्चन है कि राजस्थान के किस भौतिक प्रदेश में मुकुंदवाड़ा की पहाड़ियां स्थित हैं। ये करा है कि राजस्थान के किस भौतिक प्रदेश में मुकुंदरा की पहाड़ियां स्थित हैं। तो देखिए मुकुंदरा की पहाड़ियां हाड़ौती क्षेत्र में है। किसके अंदर है? हाड़ौती क्षेत्र के अंदर है। और हाड़ौती में अगर बात करें तो इसमें एक ही ऑप्शन दे रखा है आपके सामने, हाड़ौती। इतना इजी क्वेश्चन शायद एग्जाम में कभी भी नहीं पूछा जा सकता। जिसने कभी ज्योग्राफी नहीं पढ़ी होगी ना वो भी इस क्वेश्चन को क्लियर कर सकता है, क्योंकि तीन ऑप्शन तो इसने सीधे अरावली के दे रखे हैं। इसका मतलब अरावली तो ऑप्शन में अरावली तीन जगह दे रखे तो उत्तर तो नहीं हो सकता। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो गया? हाड़ौती। अगला क्वेश्चन अगर बात की जाए तो अगला क्वेश्चन हमारा पूछा गया यहाँ पे 68 क्वेश्चन है, बाहर ज्योग्राफी से है, नदियों से संबंधित क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। जब भी हम इंडिया ज्योग्राफी पढ़ाते हैं वहां पर निशान भी जरूर लगवाया होगा आपका 68। और 68 कह रहा है कि नदी जिससे जिसे पश्चिमी बंगाल का शोक कहा जाता है, ठीक है, यानी ये आपसे पूछ रहा है कि पश्चिमी बंगाल का शोक कौन सी नदी कहलाती है, तो ये आप लोगों को ध्यान में रखना है दामोदर। कुछ नहीं है, अब की बार अधीनस्थ बोर्ड ने दह वाली नदी पकड़ रखी है, चाहे तो उसने उत्तर क्वेश्चन पूछा हो आपके सामने गोदावरी का, कल भी आया था, आज भी गोदावरी का आगे चल के मिलेगा, चाहे आपके सामने दामोदर का पूछा हो, किसका पूछा हो? दामोदर का पूछा हो, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बात की जाए तो दामोदर नदी को पश्चिमी बंगाल का शोक कहते हैं, हो सकता है अगले पेपर में आ जाए बिहार का शोक किसको कहते हैं, तो कोसी नदी को कहते हैं, आप लोगों को ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला जो हमारा क्वेश्चन आया वो क्वेश्चन नंबर 79, 79 क्वेश्चन कला संस्कृत का क्वेश्चन है और ये राजी 79 क्वेश्चन कला संस्कृति का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में अगर बात करें तो ये करा है कि मोकड़ी क्या है, तो मोकड़ी लाख की चूड़ियों को क्या कहा जाता है? मोकड़ी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बना हमारा यहाँ पर लाख की चूड़ियां। अगला क्वेश्चन आया हमारा इक्यासी नंबर, कितने नंबर है? इक्यासी नंबर। और जी हाँ, इक्यासी नंबर क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो इक्यासी नंबर क्वेश्चन है कि अजरखा प्रिंट के लिए राजस्थान का कौन सा स्थान प्रसिद्ध है। तो देखिए अजरखा प्रिंट के लिए राजस्थान का कौन सा स्थान प्रसिद्ध है, तो आप सभी को पता होगा बाड़मेर प्रसिद्ध है। कौन सा प्रसिद्ध है? जी हाँ, बाड़मेर प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन अगर बात की जाए तो अगला क्वेश्चन हमारा पूछा गया यहाँ पे अठासी नंबर, ये राजस्थान के एकीकरण से संबंधित राजस्थान इतिहास का क्वेश्चन है, अठासी नंबर। और इस क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें अठासी नंबर की, तो देखिए ये करा है कि राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में पूरा हुआ, ठीक है। तो आपने खूब पढ़ा होगा राजस्थान का एकीकरण सात चरणों में पूर्ण हुआ, तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? बी। क्या हो गया? बी, ठीक है। ये भी पढ़ा होगा कि एक नवंबर 1956 को शुरू होता है और एक नवंबर, देखिए ये एकीकरण 18 मार्च 1948 को शुरू होके सात चरणों से गुजरता हुआ 1 नवंबर 1956 को पूर्ण होता है। राजस्थान के एकीकरण से पहले राजस्थान में 19 रियासत, तीन ठिकाने और एक केंद्र शासित प्रदेश हुआ करता था। तो राइट आंसर क्या हो गया इसका? तो वो राइट आंसर हमारा हो जाता है इसका सात। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 94 है, अजमेर राज्य के पर, प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? ठीक है, क्वेश्चन नंबर 94 और 94 कह रहा है कि अजमेर राज्य के प्रथम अजमेर राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो वो आपके सामने आंसर बनेगा हरिभाऊ उपाध्याय। कौन थे? हरिभाऊ उपाध्याय। तो अठासी नंबर का आंसर बन जाता है यहाँ पे हरिभाऊ उपाध्याय। सो 94 नंबर का आंसर क्या है? तो हरिभाऊ उपाध्याय, ये आंसर बन जाता है। इसके बाद अगर बात की जाए तो अगला हमारा जो क्वेश्चन पूछा गया वो क्वेश्चन है 96। जी हाँ, 96 क्वेश्चन की अगर बात करें हम लोग तो देखिए 96 क्वेश्चन कह रहा है, ये थोड़ा क्वेश्चन सस्पेंस उत्पन्न कर रहा है कि अति आर्द्र जलवायु प्रदेश में कौन सा जिला स्थित नहीं है। ठीक है, इसने पूछा है कि आपके सामने कुछ जिले लिख रखे हैं, इन जिलों में से अति आर्द्र में कौन सा जिला शामिल नहीं है। तो देखिए अगर बात करें तो अब देखो बांसवाड़ा भी प्रॉपर अति आर्द्र में और बारा भी अति आर्द्र में। अब अगर बात करें तो सिरोही का एकमात्र भाग अति आर्द्र में शामिल है और वो कौन सा है? आबू। कौन सा है? आबू। और यहाँ पर अगर बात करें तो चित्तौड़गढ़ भी किसमें आता है? तो ये भी उपार्द्र में आता है। तो अब अगर बात की जाए तो चित्तौड़गढ़ सॉरी आर्द्र में आता है, सिरोही का आबू अति आर्द्र में आता है, बाकी सिरोही वाला भाग को किसमें आता है? तो उपार्द्र में आता है। तो यहाँ पर अगर बात की जाए तो अब अधीनस्थ बोर्ड के ऊपर डिपेंड करता है कि वो आंसर किसको मानता है, आपके सामने उत्तरी चित्तौड़गढ़ को मानता है या फिर सिरोही को मानता है। ठीक है, तो ऑप्शनों के आधार के ऊपर इसके सामने उत्तरी शब्द लिखा हुआ है, इस कारण हम राइट आंसर क्या बता सकते हैं? उत्तरी चित्तौड़गढ़ बता सकते हैं। कौन सा बता सकते हैं? उत्तरी चित्तौड़गढ़। अगला हमारा क्वेश्चन है आपके सामने सौ नंबर क्वेश्चन है, भारत ज्योग्राफी से संबंधित क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए सौ नंबर क्वेश्चन हमारा कह रहा है आपके सामने कि निम्न में से नवीनतम पर्वत श्रृंखला है। देखिए निम्न में से कौन सी नवीनतम पर्वत श्रृंखला है? देखो अरावली, विंध्याचल और अन्नामलाई, ये जो तीनों पर्वत श्रृंखला है ये किसका भाग है? प्रायद्वीपीय भारत का। और प्रायद्वीपीय भारत का ये भाग है, इस कारण ये कैसी पर्वत श्रृंखला है? तो ये प्राचीन है। कैसी है? प्राचीन है। और हिमालय कैसी है? विश्व की नवीनतम वलित पर्वत श्रृंखला है। कैसी है? नवीनतम वलित पर्वत श्रृंखला है। अर्थात हिमालय का एक ऑप्शन दे रखा है यहाँ पर, कौन सा? शिवालिक हिमालय। तो राइट आंसर क्या हो गया? बी, शिवालिक हिमालय। पिछले कल आपने देखा हो तो यहीं से हिमालय से पूछा था लेसर हिमालय का भाग कौन सा है, तो वहां पे आपके सामने पीर पंजाल, धौलाधार और महाभारत श्रेणी दे दी थी। आज यहाँ पर आपसे पूछा गया कि नवीनतम हिमालय का भाग कौन सा है? शिवालिक हिमालय। तो रेफा के क्वेश्चन हिमालय से भी पूछा जा रहा है और आपके सामने अगर बात की जाए तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो गया? शिवालिक हिमालय।
अगले क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे सौ, एक सौ एक नंबर क्वेश्चन है। और 101 नंबर क्वेश्चन की अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो 101 नंबर का है कि अजमेर के आम, अजमेर के अजयराज चौहान के पिता कौन थे? तो इतिहास का क्वेश्चन है। और अगर बात की जाए यहाँ पे तो इसका आंसर बनता है पृथ्वीराज प्रथम। तो इसका सही आंसर क्या हो गया? सी। अगला क्वेश्चन अगर हम लोग देखें यहाँ पर तो अगला हमारा जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है 107 नंबर, और 107 नंबर भारत ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, नदियों से संबंधित क्वेश्चन है। कल भी वही गोदावरी का पूछा गया था और आज अगर बात करें तो वही गोदावरी का क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन हमारा ये करा कि इंद्रावती नदी, ठीक है, नदी की सहायक नदी है, तो ये किसकी सहायक नदी है? गोदावरी की। कल भी आपसे गोदावरी की सहायक नदी पूछी गई थी, कल पेनगंगा पूछी गई थी, आज गोदावरी पूछ ली। हो सकता है अगली में प्राणहिता पूछ ले, वो भी गोदावरी की सहायक है। हो सकता है मंजर पूछ ले, हो सकता है वेन गंगा पूछ ले, पेन गंगा पूछ ले। तो ये सारी किसकी है? गोदावरी की है। जी हाँ, किसकी है? गोदावरी की सहायक नदी है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है 110 नंबर क्वेश्चन, 110 नंबर क्वेश्चन। और 110 नंबर हमारा जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है हिस्ट्री से संबंधित है। और ये क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि तेरह ताली नृत्य लोक देवता से संबंधित है। तो तेरह ताली किससे संबंधित है? तो तेरह ताली की अगर बात की जाए तो रामदेव जी से संबंधित है। किससे है? रामदेव जी से। इसका आंसर क्या हो गया? सी। इसके बाद 113 नंबर क्वेश्चन इंडिया ज्योग्राफी से संबंधित है। देखिए 113 नंबर क्वेश्चन की अगर अपन बात करें तो 113 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में शंकुधारी वृक्ष पाए जाते हैं। देखो शंकुधारी दिया है इसने, ठीक है, और शंकुधारी आपको अच्छी तरह से याद रखना है। कल तो आपसे पूछा गया था कि जो एक वृक्ष का नाम देता है एबोनी किसका भाग है, तो एबोनी उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों का पूछा था। आज इसने पर्वतीय वनों का क्वेश्चन दिया है। किसका दिया है? पर्वतीय वनों का। तो जितने भी शंकुधारी वन होते हैं, चाहे तो श्वेत पाइन हो, ब्लू पाइन हो, चाहे स्नाइडर हो, चाहे होलक हो, चाहे ये सारे के सारे किसके उदाहरण है? ये सारे के सारे शंकुधारी वनों के उदाहरण है और ये हिमालय पर्वत में पाए जाते हैं। कोणधारी वनों का दूसरा नाम क्या है? शंकुधारी वन है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हमारा हो जाता है पर्वतीय वन, सी आंसर हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें यहाँ पे तो अगला क्वेश्चन हमारा पूछा गया है क्वेश्चन संख्या 119, इकोनॉमिक्स से संबंधित क्वेश्चन है। और 119 नंबर क्वेश्चन कह रहा है हमारा निम्न में से कौन से दशक में राजस्थान में जनसंख्या वृद्धि दर उच्चतम स्तर पर रही? तो देखो, ये मैंने क्लास में जब पढ़ाया था उस समय एक चीज बताई थी मैंने आपको कि भारत में जनसंख्या वृद्धि दर का महान जो छलांग वर्ष माना जाता है, महान विभाजक वर्ष माना जाता है, वो 1921 है। और अगर दूसरी बात की जाए तो भारत में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर विस्फोटक जो प्रारंभ होता है 1971 में प्रारंभ होता है। 1971 में तीव्र गति से जनसंख्या वृद्धि दर होता है। तो 1971 से 81 वाला जो समय था, इस दशक की वृद्धि दर बत्तीस पॉइंट सत्तानवे प्रतिशत थी। ये अभी तक की सर्वाधिक वृद्धि दर थी और वो कौन सा था? इकहत्तर से इक्यासी। जी हाँ, इकहत्तर से इक्यासी। और भारत में भी सर्वाधिक वृद्धि दर इसी समय मानी जाती है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो 121 नंबर क्वेश्चन है। 121 नंबर क्वेश्चन है, ये राजस्थान इकोनॉमिक्स का निम्न में से कौन सा औद्योगिक क्षेत्र जोधपुर में स्थित नहीं है? तो देखो, बोरानाडा जोधपुर में है, उसके बाद मंडोर जोधपुर में, पाल शिल्पग्राम ये भी जोधपुर के अंदर है। अगर बात की जाए तो नापासर कहां पर है? बीकानेर में। नापासर कहां पर है? बीकानेर में। जी हाँ, तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाता है? नापासर, यानी बी आंसर हो जाता है। क्या हो जाता है? B answer. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 124, और 124 नंबर जो क्वेश्चन है वो कह रहा है कि बाड़मेर के कानन मेले का मुख्य आकर्षण क्या है? बाड़मेर के कानन मेले का मुख्य आकर्षक क्या है? तो देखिए, बाड़मेर के कानन मेले का मुख्य आकर्षक गैर नृत्य है। कौन सा नृत्य है? गैर नृत्य है। 125 नंबर राजस्थान राज्य गंगानगर शुगर मिल। देखो, मैंने क्लास में स्पष्ट रूप से आप लोगों को पढ़ाया था कि इस मिल की स्थापना 1937 में निजी क्षेत्र में की गई, ठीक है। फिर बताया 1945 में इसको बीकानेर उद्योग में मिलाया गया। फिर आप लोगों को बताया कि 1956 में राज्य सरकार के द्वारा इसे अपने अधिकार क्षेत्र में लेके इसे सार्वजनिक उपक्रम घोषित किया, अर्थात ये सरकारी मिल है। कैसी मिल है? सरकारी मिल है, ठीक है। और अगर आप लोगों को और याद हो तो मैंने बताया कि उन्नीस सौ अड़सठ में चुकंदर से चीनी बनाने का कारखाना इसने शुरू किया, तो ये भी ध्यान रखना, चुकंदर से कब बनाने शुरू किया? उन्नीस सौ अड़सठ में। स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस में बीकानेर उद्योग में कब मिलाई गई? उन्नीस सौ पैंतालीस में। और सार्वजनिक उपक्रम कब बना? उन्नीस सौ छप्पन में। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो गया? सरकारी उपक्रम, ठीक है। कौन सा हो गया? सरकारी उपक्रम, ठीक है। अगला 26 नंबर हमारा क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पे, और 26 नंबर पूछा गया किस सभ्यता में अच्छी विकसित प्राचीन युक्त किलेबंदी के अवशेष मिले हैं, ठीक है। सभ्यता से क्वेश्चन संबंधित है और इसका आंसर बताया सर ने कालीबंगा। क्या है? कालीबंगा। अगला फिर एक कला संस्कृति का क्वेश्चन है हमारा, और नड़ क्या है, ठीक है। तो नड़ की अगर बात की जाए तो नड़ का आंसर सर ने यहाँ पर बताया कि एक लंबी बांसुरी, एक लंबी बांसुरी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 131, क्वेश्चन नंबर 131 और 131 कह रहा है कि अमर शाही किसका नाम है? ठीक है, क्वेश्चन नंबर 131 और 131 की अगर बात की जाती है, हमारे से पूछ रहा है कि अमर शाही किसका नाम है, तो देखिए अमर शाही की अगर बात करते तो एक पगड़ी का नाम है। ठीक है, अमर शाही किसका नाम है? जी हाँ, एक पगड़ी का नाम है। पहरान से पूछा गया, पोशाक से। अगला क्वेश्चन 133 नंबर फिर जलवायु का पूछा गया है। ठीक है, और 133 नंबर क्वेश्चन की अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो देखिए 133 नंबर है कि राजस्थान का कौन सा जिला अति आर्द्र जलवायु प्रदेश का भाग है? तो देखो कोटा, जयपुर, बीकानेर, अजमेर। तो यहां पर अगर बात की जाए तो राइट आंसर क्या बना? कोटा। क्या बना? कोटा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें यहाँ पे तो अगला क्वेश्चन हमारा पूछा गया 140 नंबर, और ये फिर इकोनॉमिक्स का एक क्वेश्चन पूछा गया आपके सामने 140 नंबर, और 140 नंबर जो क्वेश्चन पूछा गया, इसी क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो ऊंट अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थित है? तो देखिए ऊंट अनुसंधान केंद्र की अगर हम लोग बात करें तो उष्ट्र अनुसंधान केंद्रीय उष्ट्र अनुसंधान केंद्र की स्थापना बीकानेर में की गई। 5 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी को कहां पर की गई? बीकानेर में। तो राइट आंसर क्या हो गया? बीकानेर। फिर इसके बाद अगला जो हमारा क्वेश्चन 146, 146, गोडाउन कहां पर पाया जाता है? तो गोडाउन राजकीय पक्षी की अगर बात की जाए तो वैज्ञानिक नाम आपने पढ़ा होगा कि क्राइटिस नाइग्रिसेप्स सर्वाधिक कहां पर पाया जाता है? अजमेर में। लेकिन इसने राष्ट्रीय उद्यान पूछा है तो एकमात्र राष्ट्रीय मरुद्यान ऐसा है जहां पर राजकीय पक्षी, राजकीय पशु, राजकीय पालतू पशु, राजकीय पुष्प और राजकीय वृक्ष पांचों प्रतीक एक साथ देखे जाते हैं। वन्य जीव के अंदर सांप पढ़ाया जाता है, तो इसका आंसर क्या बनता है? राष्ट्रीय मरुद्यान। अगला क्वेश्चन है 148, फिर वनस्पति के संबंधित एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 148। राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार मैदानी क्षेत्र में कितने प्रतिशत क्षेत्र पर वन के अंतर्गत आता है? तो ये आप पढ़ते हैं कि भारत की प्रथम वन नीति अठारह सौ चौरानवे में ब्रिटिश काल में जारी की गई। स्वतंत्र भारत की प्रथम वन नीति उन्नीस सौ बावन में जारी की गई, जिसके अनुसार 33% भूमि के ऊपर वन होने चाहिए। इस नीति में उन्नीस सौ अट्ठासी में संशोधन किया गया, जिसमें कहा गया कि कुल पर्वतीय भूमि के 60% भाग पर मैदानी भूमि के 20% भाग के ऊपर वन होने चाहिए। तो यहाँ पर अगर बात करें तो राइट आंसर क्या होगा? 33%। तो ये आपके सामने Rajasthan geography, Bharat geography, Rajasthan economics और अगर बात की जाए तो राजस्थान इतिहास व कला संस्कृति के क्वेश्चन थे जिनकी आंसर की हमने बताई। ठीक है, चलो अब एक सब्जेक्ट हमारा बचता है, उसकी भी अपन बात कर लेते हैं, हिंदी। क्वेश्चन नंबर सात, हम्म पेपर कैसा हुआ है सभी का बताओ भाई फटाफट। क्या है एक सौ अड़तीस? अच्छा एक सौ अड़तीस बता के नहीं गए क्या सर? बता तो गए। दे एक सौ अड़तीस देखना भाई, बता गए कि नहीं बता गए सर? तो एक सौ अड़तीस में जो डेलीगेट होते हैं प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होते हैं, सही बात है। चलो क्वेश्चन नंबर सात हिंदी का ये क्वेश्चन है और इसका आंसर है संशोधन। राइट आंसर क्या है? सी। अगला क्वेश्चन है ग्यारह नंबर, जिस समास में पहले शब्द के बाद कारक चिन्ह किसी न किसी रूप में विद्यमान रहता है उसे कहते हैं। तो इसका आंसर है ग्यारह नंबर का कि जिस समास में पहले शब्द के बाद कारक चिन्ह किसी न किसी रूप में विद्यमान रहता है उसे क्या कहते हैं? अलुक तत्पुरुष। क्या कहते हैं? अलुक तत्पुरुष। जो तत्पुरुष के भाग है उसके अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन आपके सामने आंसर बना है। अगला हमारा हिंदी का क्वेश्चन है सत्ताईस नंबर। देखो ये सामान्य सी भाषा में अपने गांव वाले लोग भी कहते हैं कि चींटी के पर लगना मुहावरे का अर्थ है कि यानी कि चींटी के पर लगना, पर के समान तो चींटी है ही, अब फिर उसके भी पर लग गए तो मतलब कि कुछ ना कुछ विनाश होने वाला है। ठीक है, जवाब न देना, घबराहट होना, अधिक घमंड करना, विनाश के लक्षण प्रकट होना, तो विनाश के लक्षण प्रकट होना। अगला क्वेश्चन है हमारा अट्ठाईस नंबर, निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द अशुद्ध हैं? ठीक है, तो कौनते, क्रंतीय, कैकेयी। तो राइट आंसर क्या हो गया? डी। क्या हो गया? डी। अगला क्वेश्चन है चौंतीस नंबर, क्षणिक क्रोध जीवन नष्ट कर देता है, वाक्य में कौन सा विशेषण है? क्षणिक क्रोध, क्रोध जीवन नष्ट कर देता है, परिणामवाचक। राइट आंसर क्या है? परिणामवाचक। अगला हमारा क्वेश्चन है छप्पन नंबर, पथ भ्रष्ट शब्द में कौन सा समास है? पथ से भ्रष्ट, पथ भ्रष्ट, अपादान तत्पुरुष। इसका राइट आंसर क्या हो गया? अपादान तत्पुरुष।
राजस्थान वन निगम के अनुसार 20% लक्ष्य रखा गया है। अरे भाई राजस्थान के अकॉर्डिंग नहीं पूछा, इस क्वेश्चन को पढ़ो। इस क्वेश्चन ने कह रहा है कि राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार, तो मैंने स्पष्ट रूप से तीनों चारों चीजें बनाई है कि प्रथम वन नीति अठारह सौ चौरानवे में जारी की गई, अच्छी तरह से पढ़ो कॉपी को। प्रथम वन नीति उन्नीस सौ बावन में जारी की गई, जिसके अनुसार 33% भूमि पे वन होने चाहिए। इस नीति में 1988 में संशोधन किया गया और कहा गया कि कुल भूमि के यानी कुल पर्वतीय भूमि के 60% और मैदानी भूमि के 20% भाग के ऊपर वन होने चाहिए। ठीक है, तो राज्य का तो क्वेश्चन ही नहीं पूछा गया है, ये राष्ट्रीय वन नीति का पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है छप्पन नंबर, और छप्पन नंबर कह रहा है पथभ्रष्ट शब्द में कौन सा समास है? तो पथभ्रष्ट में अपादान तत्पुरुष, ठीक है, कौन सा है? डी आंसर है। अगला हमारा क्वेश्चन है बासठ नंबर, आह्वान शब्द का विलोम शब्द है। आह्वान मतलब कोई कार्य को शुरू करना, ठीक है, यानी कि आज हमने इस कार्य का आह्वान किया, शुरू किया, ऐसा शब्द कुछ देखा होगा आपने। तो अब उसका समापन क्या होता है? जैसे गणेश चतुर्थी आती है, तो गणेश चतुर्थी जैसे आती है तो हम क्या करते हैं, पूजा पाठ का आह्वान करते हैं। अंत में जब वो समाप्त होती है फिर क्या करते हैं, उसका विसर्जन करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? विसर्जन, सी आंसर होगा। अगला सत्तर नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से प्रत्यय रहित शब्द कौन सा है? ठीक है, प्रत्यय रहित शब्द कौन सा है? तो ये दुसास है। कौन सा है? दुसास। कौन सा है? दुसास। अगला है बहत्तर नंबर, निम्न में से कौन सा सरकारी पत्र नहीं है? और सरकारी पत्र की अगर बात की जाए तो आवेदन पत्र कैसा नहीं है? सरकारी पत्र नहीं है, परिपत्र भी होता है, अधिसूचना भी होता है और अनुस्मारक भी होता है। और अगला हिंदी का क्वेश्चन है एक सौ चार नंबर, निम्न में से किस विकल्प में भाववाचक संज्ञा युक्त शब्द हैं? भाववाचक संज्ञा, 104 नंबर क्वेश्चन। और 104 की अगर बात करें तो भाववाचक संज्ञा तो बचपन और योग्यता, ठीक है, दोनों में कैसी है? भाववाचक संज्ञा है। 104 के बाद क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस, कनक का आपको पर्यायवाची शब्द बताना है।
ये पूछ रहा है कि कनक के अनेकार्थ को प्रकट करने वाला शब्द नहीं है, ठीक है, कनक, किरण, धतूरा, सोना और गेहूं। तो यहाँ पर कनक का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो किरण नहीं है भाई, कौन सा नहीं है? किरण। तो राइट आंसर क्या हो गया? ए। और अगला है 142, ऋग्वेद शब्द का संधि विच्छेद है। क्वेश्चन नंबर 142, ऋग्वेद का संधि विच्छेद है, तो ऋग प्लस वेद, बी आंसर है भाई, कौन सा है? बी आंसर है। तो कुल मिला के आज के हमारे पेपर के अंदर ये हिंदी के क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। थैंक यू दोस्तों, तो मिलते हैं अगली आंसर की में शाम को। थैंक यू, धन्यवाद।